नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल IAS ANALYSIS में। मध्यकालीन भारतीय इतिहास के अंतर्गत आज से हम लोग शुरू करेंगे दिल्ली सल्तनत, जो कि एग्जाम के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट मध्यकालीन भारत का माना जाता है। अब इस दिल्ली सल्तनत को कंप्लीट करने का दो तरीका हो सकता है। पहला तो बिल्कुल ही शॉर्टकट तरीका है कि बहुत सारे फैक्ट आपको दे दिया जाए और महज कुछ ही घंटों में पूरा का पूरा जो दिल्ली सल्तनत है कुछ ट्रिक वगैरह लगा के, जो आम तौर पे काफ़ी प्रचलित है अभी, वैसे ठीक है लगा के आपको दे दिया जाए। लेकिन उसमें एक बहुत बड़ा जो चैलेंजिंग जो टास्क है कि अगर वो ट्रिक एग्जाम में कहीं फेल हो जाए, आपको याद ही ना आए, या थोड़ा प्रश्न को थोड़ा बहुत घुमा फिरा के अगर दे दे तो फिर वो किसी काम का नहीं रहता है। आपकी रटी रटाई विद्या, बनी बनाई ट्रिक वही का वही हो जाएगा। एग्जाम में आप बिल्कुल अपने आप को असहाय फील करेंगे। दूसरा प्रोसेस जिसे मैं बार बार आप लोगों से ठीक है बोलता हूँ कि इसे अपनाइए, पूरा कॉन्सेप्ट बेसिस पे पहले चीज़ों को समझिए, समझने के बाद उस चीज़ को आप गेन करने का प्रयास कीजिए। उसमें सारा फैक्ट कॉन्सेप्ट डजेंट मैटर, वो सारा का सारा चीज़ें आपको एक साथ मिलनी शुरू हो जाएगी। और इस दिल्ली सल्तनत में भी मैं उसी प्रोसेस को फॉलो कर, कर करूँगा, क्योंकि फैक्ट तो इतना इतना अधिक है, लेकिन उन सारे फैक्टों को जब मैं कॉन्सेप्ट के माध्यम से डिलीवर करना शुरू करूँगा तो बिल्कुल आपको लगेगा एक बिल्कुल एक स्टोरी टेलर टाइप का लगेगा, बिल्कुल एक इमेज फॉर्मेट में आपको दिखाया जाएगा, तो चीज़ें जल्दी से आपके कॉन्शियस ब्रेन में वो सेट हो जाएगा और प्रश्न थोड़ा घुमा फिरा के भी देगा तो आप उसको करने की स्थिति में रहेंगे। लेकिन इस प्रोसेस को करने के लिए थोड़ा टाइम टेकिंग प्रक्रिया होती है और यही कारण है कि मेरी जो भी लेक्चर है देखते होंगे एटलीस्ट एक घंटे की होती ही होती है। लेकिन अगर आप उस प्रक्रिया से गुजर रहे हैं तो यकीन मानिए किसी भी अदर सोर्स की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। विदिन आप ठीक है किसी भी सिविल सर्विस का ले लीजिए, ठीक है, या फिर जो भी वन डे एग्ज़ाम है इसको ले लीजिए, ऐसे प्रश्नों को आप लगाते जाएंगे, ठीक है, और मेरे कंटेंट से बाहर वो चीज़ नहीं जाएगा, बिल्कुल टू द पॉइंट होता है। और इसमें सबसे प्लस पॉइंट ये होता है कि आपको बिल्कुल कॉन्सेप्ट के साथ सिखाया जाता है। जैसे कि एग्जाम्पल के माध्यम से मैं अगर बताऊं दिल्ली सल्तनत का, तो आखिर कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा दिल्ली सल्तनत की जब स्थापना किया गया तो फिर उसने अपनी राजधानी लाहौर को क्यों बना लिया? क्या पागल था वो? दूसरी अगर मैं बात करूं कुतुब मीनार की, तो इतना बड़ा दिल्ली का विशाल क्षेत्र था, आखिर उसी जगह पे कुतुब मीनार का निर्माण क्यों कराया गया? ऐसे तमाम जो प्रश्न जो उठ के सामने आते हैं, थोड़ा समय लेता है, लेकिन एक बार अगर आप समय दे देंगे तो आपको रटने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बिल्कुल मैं बार बार बोल रहा हूँ कि आपके कॉन्शियस माइंड में वो स्टोर हो जाएगा, आप भूल के भी उसे भूल नहीं पाएंगे। तो चलिए हम लोग इसी प्रक्रिया से गुजरने की कोशिश करते हैं। बात करते हैं हम लोग दिल्ली सल्तनत की। नए लोग हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, पीडीएफ आपको इस Telegram चैनल में मिल जाएगी और कोई भी क्यूरी हो तो Whatsapp कर सकते हैं। अब आइए हम लोग बात करते हैं दिल्ली सल्तनत का। ठीक है, देख पा रहे हैं काफ़ी लंबा टाइम है, 1206 से लेके 1526 तक। अगर देखा जाए तो लगभग ये 320 सालों का गैप है और इस 320 सालों के बीच में आप देखेंगे तो बहुत सारा वंश आया है, बहुत सारा शासक आया है और इन शासकों के द्वारा दिल्ली पे, ध्यान रखिएगा, दिल्ली पे अपना कंट्रोल करते हुए पूरे क्षेत्रों पे साम्राज्य विस्तार करने का प्रयास किया गया है। लेकिन अब यहाँ से एक प्रश्न उठता है कि क्या ये दिल्ली सल्तनत का काल, दिल्ली जो सल्तनत है, अचानक ही आ गया? तो हमें इस बात को समझना होगा कि ये जो दिल्ली सल्तनत का जो काल है अचानक नहीं आया। सबसे पहले दिल्ली का निर्माण कराया गया, अर्थात ये जो दिल्ली का जो निर्माण कराया गया, दिल्ली की जो स्थापना कराया गया, बिल्कुल ये हिंदू शासकों के द्वारा करवाया गया। ध्यान रखिएगा, उस समय तोमर वंश जो लगभग सातवीं आठवीं शताब्दी के आसपास आ चुका था, उन्हीं लोगों के द्वारा इस दिल्ली का स्थापना किया गया और इसका श्रेय जाता है अनंगपाल। ध्यान रखिएगा, अनंगपाल। इसका साक्ष्य हमें मिलता है पृथ्वीराज चौहान का जो दरबारी कवि चंद बरदाई के द्वारा रचित जो, ठीक है, पृथ्वीराज रासो में, उसी में बताया गया है कि तोमर, तोमरों के द्वारा, अनंगपाल के द्वारा दिल्ली की स्थापना किया गया था और उसमें दिल्ली या फिर दिल्लिका के रूप में इसको बताया गया है। अब आपको ध्यान होगा कि इन तोमरों का ही जो संबंध था पृथ्वीराज चौहान से था। पृथ्वीराज चौहान के नाना लोग थे वो, और दिल्ली और अजमेर का क्षेत्र उन्हीं ठीक है लोगों से पृथ्वीराज चौहान को मिला हुआ था। लेकिन उस पृथ्वीराज चौहान को जब तराइन के द्वितीय युद्ध में ग्यारह सौ बानवे में जब गोरी के द्वारा हरा दिया गया, तो इन क्षेत्रों पे गोरी और कुतुबुद्दीन ऐबक जो भी उसके दास वगैरह थे, वो सब का धीरे धीरे कंट्रोल होना शुरू हो गया। अब यहीं पे अपना जो भी निर्माण कार्य होगा, बहुत सारा यहाँ पे, ठीक है, मस्जिद की बात करें, बहुत सारा हम लोग यहाँ पे, ठीक है, मीनार वगैरह की बात करें, या फिर इस्लामिक जो स्थापत्य शैली की बात करें, धीरे धीरे यहीं से प्रक्रिया शुरू होती है। लेकिन फिर एक सवाल उठता है कि क्या ये चीज़ अचानक हो गया, अचानक वो सब आया और दिल्ली सल्तनत की स्थापना कर लिया? तो नहीं, सबसे पहले हमको समझना होगा कि अरबी मुसलमानों ने, देखिए 712 आठवीं शताब्दी के आसपास में ही मोहम्मद बिन कासिम के द्वारा भारत में अटैक किया गया। उसके बाद से तुर्की मुस्लिम भी लगातार, ठीक है, आक्रमण करते रहा, जैसे कि महमूद गजनवी का नाम है, दूसरे नंबर पे मोहम्मद गोरी का नाम है। तब जाके ये सब धीरे धीरे भारत में, ध्यान रखिएगा, भारत में या फिर भारत के शासकों को पराजित करते हुए इस दिल्ली तक ये सब पहुंचा और तब जाके इस दिल्ली पे अपना शासन प्रशासन को चलाने लगा। तो अब अब देख पा रहे हैं टाइम पीरियड है।
1206 से लेके 1526 तक, और पूरा पूरा अगर बीच का अगर गैप देखा जाए तो लगभग ये 320 वर्षों तक का ये शासन है और इसी को बोला गया सल्तनत युग, ध्यान रखिएगा, या फिर दिल्ली सल्तनत यहाँ पे बोला जाता है। अब यहाँ पे बहुत सारे शासक आए, उन शासकों के द्वारा बहुत सारा प्रशासनिक नीतियों को यहाँ पे लाया गया, उससे संबंधित बहुत सारा प्रश्न बनता है। इन शासकों के द्वारा बहुत सारा स्थापत्य कला शैली को बढ़ावा देने का प्रयास किया गया। इससे कुतुब मीनार है, अलाई दरवाज़ा है, कुव्वतुल इस्लाम है। तो यहाँ पे आप बहुत सारी चीज़ों को आप देखने का प्रयास करेंगे और ये चीज़ें मैं शुरू से आपको बोल रहा हूँ कि आपको बिल्कुल रटने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इसके पीछे के कारणों को आप जान लेंगे, वो चीज़ें अपने आप आपके, ठीक है, दिमाग में पूरी तरीके से बैठ जाएगी। तो चलिए हम लोग सबसे पहले बात करते हैं दिल्ली सल्तनत की। देख पा रहे हैं इसमें सबसे पहला जो वंश है, देख पा रहे हैं यहाँ पे गुलाम वंश है, उसके बाद खिलजी वंश है, तुगलक वंश है, सैयद वंश है और लोधी वंश है। अब ध्यान से थोड़ा इसका टाइम पीरियड देखने के प्रयास कीजिए कि गुलाम वंश देख पा रहे हैं 1206 से लेकर 90 तक। ये आपको रटना नहीं है, जैसे जैसे एक एक वंश आते जाएगा धीरे धीरे वो, ठीक है, आपको क्लियर होते जाएगा। 1290 के बाद 1320 तक खिलजी वंश, 1320 से 1414 तक यहाँ पे आ जाएगा, ध्यान रखिएगा तुगलक वंश। इसी में कुछ स्वतंत्र शासक भी हमें देखने के लिए मिलेगा। और 1414 से लेकर इक्यावन तक सैयद वंश, और लास्ट तक आते आते देखिए लोधी वंश 1451 से 1526 तक। अब ये जो चार वंश है, ये चार वंश के जो लोग हैं बिल्कुल ये सब तुर्क लोग हैं। तुर्क लोग समझ रहे हैं ना, मतलब तुर्क जो जाति के जो लोग हैं वही सब ये यहाँ पे रहेगा। और ये जो लोधी वंश है ये एक ऐसा वंश है जो ये लोग अफगान वाला है सब, ध्यान रखिएगा, अफगान का मूल निवासी है लोग है वहाँ पे, यही सब है, ये इसको अफगान यहाँ पे ये सबको बोला जाता है। टाइम पीरियड देख रहे हैं 1526 तक। अब इसी अफगान वंश को पुनः तुर्कों के द्वारा, ध्यान रखिएगा, पुनः तुर्कों के द्वारा जब बाबर आएगा तो अंतिम जो शासक होगा इस लोधी वंश का उसको पराजित कर देगा और पुनः भारत में तुर्क वंश की स्थापना हो जाएगी यहाँ बाबर के नेतृत्व में, जो कि बिल्कुल सब मुगल होगा। यहाँ तक तो कॉन्सेप्ट आपका क्लियर है। अब यहाँ से देखिए एक प्रश्न बन के आता है कि इनका क्रम को सजाइए कि सबसे अधिक, ठीक है, शासन किसने किया, सबसे अधिक लंबा टाइम पीरियड जो है किसका सबसे अधिक है। तो देख पा रहे हैं सबसे अधिक लंबा जो टाइम पीरियड है तुगलकों का है, 1320 से लेकर 1414 तक है, लगभग माना गया देखिए चौरानवे साल के आसपास है। उसके बाद ममलुक वंश है यहाँ पे चौरासी वर्ष, ठीक है, ममलुक मतलब गुलाम वंश, ध्यान रखिएगा गुलाम वंश, ठीक है, बोला जाता है इसको। इसके बाद यहाँ पे हो जाएगा लोधी वंश और सैयद वंश, और सबसे छोटा जो टाइम पीरियड होता है खिलजी वंश, यही खिलजी वंश है। अलाउद्दीन खिलजी का आप लोगों ने नाम जरूर सुना होगा, पद्मावती वगैरह मूवी जरूर आप लोगों ने देखा होगा। तो खिलजी वंश का टाइम पीरियड बहुत छोटा है, लेकिन बहुत ही उत्पात काल वाला टाइम पीरियड रहा है, बहुत अधिक वहाँ पे आपको चेंज देखने के लिए मिलेगा। तो सबसे बड़ा टाइम पीरियड है तुगलक वंश, ध्यान रखिएगा, और सबसे छोटा टाइम पीरियड है यहाँ पे हो जाएगा खिलजी वंश। लेकिन पांचों को आप सजा सकते हैं, क्या पता इसको मैचिंग करने के लिए दे दे, अरोही आरोही क्रम में सजाने के लिए दे दे। अब बारी बारी से हम देखने का प्रयास करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं इस गुलाम वंश में, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे यही है गुलाम वंश, इसको स्लेव डायनेस्टी भी बोला जाता है। इसमें कुछ इंपॉर्टेंट शासक हैं, जैसे जैसे आप बढ़ते जाएंगे इन सारे शासकों के नाम से आप परिचित भी होते जाएंगे। अब इस गुलाम वंश को भी कई सारे भागों में बांट दिया गया है, लेकिन इस गुलाम वंश को ममलुक वंश भी बोला जाता है, इलबारी वंश भी बोला जाता है। गुलाम क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो भी शासक सब आएगा, ध्यान रखिएगा, जो भी शासक यहाँ पे होगा सब किसी न किसी का गुलाम होगा। ममलुक क्यों यहाँ पे ध्यान रखिएगा, ममलुक क्यों? क्योंकि माना गया कि जो भी गुलाम था ये सब गुलाम था, लेकिन ये सब का जो माता पिता था वो स्वतंत्र पैदा हुआ था, ध्यान रखिएगा, ठीक है, वो सब गुलाम नहीं था, इसीलिए ममलुक ज़्यादा बोलना इतिहासकारों के द्वारा बोला जाता है कि ये बेटर होगा। इलबारी है यहाँ पे, ठीक है, ये उनकी कम्युनिटी को, उनकी जाति को इंडिकेट करता है। और ये सारे के सारे एक चीज़ में इनमें कॉमन है यहाँ पे कि सारे के सारे लोग ध्यान रखिएगा तुर्क लोग हैं, तुर्क मूल के लोग हैं। अब इसको यहाँ पे हम लोग तीन भागों में बांटने की कोशिश करते हैं गुलाम वंश को। सबसे पहले यहाँ पे कुतुबी वंश ध्यान रखिएगा, कुतुबी वंश, इसकी स्थापना किया गया था कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा। इसका टाइम पीरियड ठीक है बहुत अधिक नहीं है, बस ये लगभग चार सालों तक ही शासन कर पाता है बेचारा, फिर एक घोड़ा से गिर के मर जाएगा कुतुबुद्दीन ऐबक। उसके बाद आएगा सम्मी वंश। अब ध्यान रखिएगा सम्मी वंश 1210 से लेके 1236 ईस्वी के बीच होगा। यहाँ पे एक शासक आएगा इल्तुतमिश, कुतुबुद्दीन ऐबक का ही दामाद होगा, ध्यान रखिएगा कुतुबुद्दीन ऐबक का ही यहाँ पे दामाद होगा इल्तुतमिश यहाँ पे, और इसी के द्वारा इसकी स्थापना किया जाएगा। यहीं पे दिल्ली का देखेंगे कि धीरे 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 साम्राज्य विस्तार होगा, दिल्ली एक बहुत बड़े एरिया में फैलते चली जाएगी। और उसके बाद आएगा बलबनी वंश, बलबन के द्वारा। बलबन दिल्ली साम्राज्य का बहुत अधिक विस्तार नहीं करेगा, बल्कि सुदृढ़ कर, करने का प्रयास करेगा, अर्थात जितना जो क्षेत्र उसे मिला है उसको और शानदार तरीके से हम यहाँ पे चलाने का प्रयास करें। ये हो जाएगा बलबन। अब यही है बारी बारी से देखिए इस गुलाम वंश के अंतर्गत आपको इन तीनों को बारी बारी से अच्छे से स्टडी करना है और इसके शासकों को भी देखना है कि किस शासक ने कौन सा कार्य किया, लेकिन बिल्कुल हम लोग इसको एक ठीक है कॉन्सेप्चुअल बेसिस पे देखने का प्रयास करेंगे। तो कुतुबी वंश में दो शासक आएगा, ध्यान रखिएगा। नंबर वन है कुतुबी वंश में दो शासक, पहला तो है कुतुबुद्दीन ऐबक और दूसरा है यहाँ पे आराम शाह। कुतुबुद्दीन ऐबक और आराम शाह के बीच का जो संबंध है इतिहासकारों के द्वारा एकमत नहीं है, कोई बोलेगा इसका पुत्र है, कोई बोलेगा इसका भाई है, ठीक है। फाइनली निष्कर्ष यही निकलता है कि आराम शाह, ठीक है, कुतुबुद्दीन ऐबक का कुछ नहीं है, ऐसा इतिहासकारों के द्वारा माना गया है। तो चलिए बारी बारी से इन दो शासकों को देखने का प्रयास करते हैं कि आखिर कुतुबुद्दीन ऐबक कौन था, कहाँ से आया हुआ था, इसके बारे में आप पहले से नाम सुनते आ रहे हैं। और दूसरा यहाँ पे आराम शाह, इसका बहुत अधिक रोल नहीं रहेगा, सारा फोकस आज की क्लास में इस कुतुबुद्दीन ऐबक के बारे में ही रहेगा। तो देख पा रहे हैं कुतुबुद्दीन ऐबक का प्रारंभिक जीवन, यही है कुतुबुद्दीन ऐबक। ध्यान रखिएगा कुतुबुद्दीन ऐबक तुर्क जनजाति से था, बिलोंग करता था। तुर्की का अर्थ ध्यान रखिएगा, ऐबक का जो अर्थ है तुर्की भाषा में इसका अर्थ होता है चंद्रमा का देवता। कभी कभी ऐसे भी प्रश्नों को पूछा जाता है। माता पिता इसके तुर्कमेनिस्तान के थे, वहीं जो मध्य एशिया का जो एरिया है, ठीक है, जो सोवियत संघ से यहाँ पे टूटा हुआ है, ठीक है, एक भाग है तुर्कमेनिस्तान, उन्हीं क्षेत्रों में, ठीक है, उसमें मध्य एशिया का जो क्षेत्र है वहीं से। बचपन में इसको बोला गया कि बेचारा अपना परिवार से बिछड़ गया होगा, बोलते हैं ना कि कोई मेला में, सोन मेला में बिछड़ गया होगा, तो अपने परिवार से बिछड़ गया और बिछड़ने के बाद इसको एक व्यापारी के द्वारा, ध्यान रखिएगा, एक व्यापारी के द्वारा वहीं पे एक निशापुर बाजार ले जाया गया, क्योंकि उस समय दासों की खरीद बिक्री होती थी, ठीक है, उसमें छोटे बच्चे, बड़े बच्चे, बुजुर्ग, डजेंट मैटर, दास है तो दास है, उसकी खरीद बिक्री चलते रहती थी। निशापुर बाजार ले ले गया और उसमें एक काजी का नाम आता है, इसको खरीदने वाला एग्जाम में पूछा जाता है, काजी फ़खरुद्दीन अब्दुल अजीज कुकी के द्वारा। बस यहाँ याद रखिएगा, काजी, एक काजी के द्वारा इसको खरीद लिया गया। अब यहाँ पे गुलाम का मतलब जो आप समझ रहे हैं कि बिल्कुल आज वर्तमान में, या फिर गुलाम का मतलब जो आप देखते होंगे साउथ वाला मूवी में कोड़ा सब मारता है, वैसा गुलाम नहीं है यहाँ पे। गुलाम का मतलब कि एक विश्वास पात्र, एक ऐसा विश्वास पात्र आदमी जो मुस्लिम धर्म में माना गया है कि भाई उससे अधिक हम किसी पे अधिक ट्रस्ट कर ही नहीं सकते हैं, बेटा से अधिक जो दर्जा है इन गुलामों को दिया गया है। जैसे कि अलाउद्दीन, ठीक है, जो खिलजी का एक गुलाम था, मलिक कफूर का आप लोगों ने नाम सुना होगा, कितना ठीक है क्लोज है उस सब में, कुछ उस टाइप का यहाँ पे आपको ठीक है बत चलना है। तो गुलामों को काफ़ी योग्य बनाने जाने का प्रयास किया जाता था, बिल्कुल अपने बेटे की तरह साहित्य, कला, सैनिक शिक्षा भी दिया जाता था, समझ रहे हैं ना, बिल्कुल एक एडॉप्टेड होता है ना कि किसी का जब पुत्र नहीं होता है तो वो जाता है और ठीक है अनाथालय वगैरह से एडॉप्ट कर लेता है, फिर उसको अपने बच्चे की तरह पढ़ाता लिखाता सिखाता है। ठीक वैसे ही इन गुलामों को भी किया जाता था। और वही चीज़ ध्यान रखिएगा इस काजी ने भी किया, ऐबक की परवरिश में कोई कमी नहीं किया, धनुर्विद्या सिखाया, घुड़सवारी, सभी कलाओं में कुशलता प्राप्त किया, क्योंकि यही है एक प्रतिभा का धनी था कुतुबुद्दीन ऐबक। अब देखिए क्या हो रहा है, थोड़ा सा बड़ा होता गया होता गया तो मुस्लिमों का जो पवित्र जो धर्म ग्रंथ है यहाँ पे कुरान, उसको सुरीले स्वर में पढ़ता था, क्योंकि योग्य तो था ही। तो इसी का ध्यान रखिएगा सबटाइटल जुड़ गया, इसको जाके कुरान खा बोला जाने लगा। ध्यान रखिएगा कुरान को बहुत अधिक स्वर में, माने एक सुरीली आवाज़ में पढ़ने के कारण इसको कुरान खां भी बोला जाता है। काजी की मृत्यु हो गई, बेचारा इस पे आफत आ गया, क्योंकि था एक दास, ध्यान रखिएगा था एक दास, दास मतलब समझ रहे हैं ना, बिल्कुल एक बेटे की तरह या फिर एक रोबोट की तरह मान लीजिए कि एक बटन दबाइए, जो कहिएगा वो करेगा, कुछ पूछेगा नहीं। तो काजी की मृत्यु हो गई तो उसको पुत्रों ने, ध्यान रखिएगा, इसको एक व्यापारी को बेच दिया, व्यापारी को बेच दिया, व्यापारी इसको उठा के ले आया गजनी।
तुर्कमेनिस्तान से ले आया, कहाँ पे, गजनी ले आया, ध्यान रखिएगा। और मोहम्मद गोरी ने यहीं से इसको खरीद लिया। क्योंकि होता है ना एक, समझ रहे हैं ना, एक मैंने बोलते हैं ना कि एक असली जो हीरा है, एक असली हीरे की जो पहचान है एक जौहरी ही कर सकता है, कुछ उसी टाइप का मामला है। मोहम्मद गोरी ने इसको खरीद लिया। यहीं से देखिए यहाँ पे कुतुबुद्दीन ऐबक का जीवन में एक नया अध्याय प्रारंभ होता है। क्योंकि अभी तक तो ठीक है घर गृहस्थी में लगा हुआ था, एक घर तक सीमित था, लेकिन यहाँ पे गोरी ने खरीद लिया है। ध्यान रखिएगा, गोरी ने खरीद लिया है और उसके जीवन में एक नया अध्याय प्रारंभ होता है। अंत में देखिए एक दास से कैसे दिल्ली के सिंहासन पर यहाँ पे पहुँचता है, ये सारा चीज़ देखिए कितना इंटरेस्टिंग होगा जानना। और गुलाम वंश का प्रथम और दिल्ली का प्रथम तुर्क मुस्लिम शासक बनता है। नसीब हो तो ऐसा, इससे ये भी एक सीख मिल रही है। देखिए बहुत सारे स्टूडेंट अभावग्रस्त लाइफ, ठीक है, जीते हैं, हार जाते हैं, लगता है कि अब मेरे लिए कुछ नहीं है, लेकिन जब भी आप इस चीज़ों को पढ़ रहे हैं, ऐसे आप ठीक है घटनाओं से रूबरू हो रहे हैं, तो समझने का प्रयास कीजिए, अपने लाइफ में भी आप इसको उतारने का प्रयास कीजिए कि क्या पता, ठीक है, किस्मत कब आपका साथ दे दे। बल्कि ठीक है किसी भी कीमत में हिम्मत नहीं हारना चाहिए। सोचिए एक दास से जब व्यक्ति दिल्ली की गद्दी पर पहुंच सकता है तो फिर अब इससे बड़ा और अचीवमेंट यहाँ पे क्या हो सकता है। अरे भारतीयों के फेवर में ठीक है अच्छा नहीं हुआ, लेकिन यहाँ पे एज है, ठीक है, ये एज है, मैं एक व्यक्ति के तौर पे यहाँ पे बात कर रहा हूँ कि देखिए कितना एक मोटिवेशनल इसका लाइफ हो सकता है। ठीक है, इसने जो किया बहुत गलत किया, आया बहुत सारे हिंदू मंदिरों को तोड़ा, उसके जगह मस्जिदों को बनाया, लेकिन जहाँ से उठ के आया, ठीक है, वहाँ पे आप इस चीज़ को समझने का प्रयास कीजिए। अब यहाँ पे बात करते हैं मोहम्मद गोरी के सहायक के रूप में कुतुबुद्दीन ऐबक। आखिर कैसे उसका ये ध्यान रखिएगा, कैसे उसका धीरे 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 एक पीरी आप कह सकते हैं एक शिष्य के रूप में, इतना एक विश्वास पात्र व्यक्ति के रूप में स्टेबलाइज हो गया। और आगे चल के देखिए मोहम्मद गोरी इसको अपना दामाद ही बना लेगा। सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ें है यहाँ पे, तो देख पा रहे हैं यहाँ पे गोरी के परिवार में ये शामिल हो गया। उसकी बुद्धिमानी, साहस और उदारता उन्हें पूरी तरीके से सबका, ठीक है, ध्यान अपनी ओर आकर्षित किया कि भाई वेल टैलेंटेड तो है ही, दिक्कत क्या है। अब गोरी ने उससे खुश होकर एक बड़ा पद अमीर ए आखुर, ध्यान रखिएगा अमीर ए आखुर पद दे दिया, जो उस पद का नाम होता था शाही अश्वशाला का अधिकारी। मैंने समझ रहे हैं ना, घोड़ों को जो देख रेख करने वाला जो हेड था उसी का इसको प्रधान बना दिया गया, जो उस समय अपने आप में एक बहुत बड़ा पद होता था। सोचिए ऐबक ने अब गोर हो गया, बामियन, गजनी, ये सब ध्यान रखिएगा गोरी के द्वारा, ठीक है, युद्ध अभियान करता था और ऐबक इसमें, ठीक है, अच्छा खासा उसका सहयोग करता था, काफ़ी प्रभावित था उससे। उसके बाद से जब कुतुब उसके बाद से ध्यान रखिएगा, जब गोरी ने जब भारतीय में भारत पे जब अटैक करने का अपना योजना बनाया तो आपको पता है कि भारत में, ठीक है, कई बार कितने खेप में मोहम्मद गोरी ने भारत पे अटैक किया और उसी में एक सबसे बड़ा अटैक माना जाता है ग्यारह सौ बानवे का तराइन का युद्ध। तराइन के द्वितीय युद्ध में इसने बाकायदा भाग भी लिया, ध्यान रखिएगा, और इसमें गोरी विजय हुआ। अब इससे पहले भाग लिया कि नहीं लिया एक कुतुबुद्दीन ऐबक के बारे में जानकारी नहीं है, लेकिन इतना क्लियर है कि द्वितीय तराइन के द्वितीय युद्ध में गोरी ने भाग लिया और यहाँ पे जीत गया। सोचिए मोहम्मद गोरी के लिए कितनी बड़ी बात होगी कि मैंने कुतुबुद्दीन ऐबक को लाया, उसके साथ ठीक है यालदौज कुबाचा भी सब था उसका दास, लेकिन फाइनली ये ध्यान रखिएगा इसका दामाद बन चुका था, ये आपको मैं इंडिकेट कर रहा हूँ, तो थोड़ा सा तो प्रिय होगा ही होगा। अब यहीं पे ध्यान रखिएगा ग्यारह सौ बानवे में जब तराइन का युद्ध जीत लिया तो चूंकि आपको पता है पिछले क्लास मैंने बताया भी था कि जब गोरी भारत में आ रहा था तो उसकी पश्चिमी सीमा अनसिक्योर हो, हो जा रही थी, क्योंकि पश्चिमी सीमा में, पश्चिमी सीमा में ख्वारिज्म का शासक भी था उधर। ख्वारिज्म का शासक बहुत पूरी तरीके से ईरान तक आ चुका था और चाह रहा था कि हम पूरब की तरफ मूव करें। तो तराइन का द्वितीय युद्ध लड़ते ही पृथ्वी सॉरी तराइन का द्वितीय युद्ध लड़ते ही गोरी वो वापस पश्चिम की तरफ चला जाता था, भारत से कोई अभियान करके वापस पश्चिम की तरफ चला जाता था। अब फिर भारत वाला सीमा दिक्कत हो जाता था उसको कि फिर इधर से कोई जो भी देसी शासक है सब इस सबको खदेड़ ना दे। तो इसी दरमियान ध्यान रखिएगा गोरी जिन जिन क्षेत्रों को जीता, विजित प्रदेशों का अपने, ठीक है, इस गुलाम को अर्थात कुतुबुद्दीन ऐबक को वहाँ का प्रबंधक एक एज ए, ठीक है, मैनेजमेंट, ठीक है, एज ए मैनेजर टाइप का वहाँ पे नियुक्त कर दिया। अब इसको यही लगा कि देखो भाई मेरे आका ने जो मुझे परमिशन दिया है कुछ भी हो जाए मैं उसको निभाऊंगा, करूँगा। और ऐबक ने दिल्ली के निकट ही इंद्रप्रस्थ को अपना मुख्यालय बनाया, क्योंकि जो भी आसपास का क्षेत्र था जैसे अजमेर का क्षेत्र था, नीचे देखेंगे तो चंदेल वाला जो क्षेत्र था, ठीक है, इन सारे ही क्षेत्रों पे कंट्रोल करने के लिए दिल्ली बिल्कुल ही केंद्र में स्थित था। वहाँ से प्रशासनिक गतिविधियों को चलाना, सैनिक गतिविधियों को दौड़ाना आसान होता था, इसीलिए दिल्ली के निकट ध्यान रखिएगा इंद्रप्रस्थ में इसने मुख्यालय बनाया। अब देखिए नेक्स्ट क्या हो रहा है, ग्यारह सौ बानवे में अजमेर और मेरठ में विद्रोह भी हुआ और उस विद्रोह का दमन कर दिया। ध्यान रखिएगा पृथ्वीराज चौहान को हराने के बाद गौरी वापस चला गया है, गजनी की तरफ चला गया है, वो पश्चिम के अभियान के लिए चला गया है और यहाँ पे अकेले मोर्चा संभाला हुआ है कौन, कुतुबुद्दीन ऐबक। अजमेर और मेरठ में विद्रोह हुआ, दमन कर दिया। ग्यारह सौ चौरानवे में पुनः दूसरा विद्रोह हुआ, फिर से दमन कर दिया।
अब फिर से उधर से फ्री होगा, ध्यान रखिएगा, जब गौरी फ्री होगा उधर से तो अब लाएगा कि पश्चिम सीमा हमारी ठीक है, चलते हैं अब भारत का अभियान करने के लिए, पुनः आएगा। और उस समय, ठीक है, कन्नौज का जो एरिया है, जो दोआब का एरिया है, गंगा और यमुना के बीच का जो एरिया है, उन क्षेत्रों को जीतने आएगा। और पहले से बैठा है ये यहाँ पे कुतुबुद्दीन ऐबक, पूरा का पूरा उसको सपोर्ट करेगा। और आपको पता है कन्नौज में वही जो चंदावर का युद्ध होगा जिसमें जयचंद को पराजित कर देगा, भरपूर सहयोग करेगा ये कुतुबुद्दीन ऐबक। ग्यारह सौ संतानवे में देखिए ये गुजरात में अटैक करेगा और उसकी जो राजधानी थी अनहिलवाड़ा, यही जो पाटन का जो एरिया था, जो कभी पहले बार आपको या, या, याद है जो भीम द्वितीय जो था, ठीक है, मोहम्मद गौरी को भारत में आके ही पहली बार उसने हरा दिया था। अब वहाँ पे गया, चूँकि सब काफ़ी उस समय तक मजबूत हो, हो गया था, और अनहिलवाड़ा को लूटा और भीमदेव को, वहीं जो भीम, ठीक है, द्वितीय था, उसको दंडित भी किया है देखिए। और वही माना जाता है कि उसके बाद से इसने इल्तुतमिश को खरीदा। इल्तुतमिश इसका, ठीक है, जैसे ये दास था मोहम्मद गौरी का, वैसे कुतुबुद्दीन ऐबक का दास था इल्तुतमिश। और इस दास से इतना प्रभावित हुआ कि आगे चल के इस इल्तुतमिश को कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा सर ए जांदा और अमीर ए शिकार का भी पद यहाँ पे दिया गया। और आगे चल के इल्तुतमिश को कुतुबुद्दीन ऐबक ने अपना, ठीक है, दामाद बना लिया, ध्यान रखिएगा। बिल्कुल आप देख पा रहे हैं यही इलाका है, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये है अजमेर का इलाका, इधर है कन्नौज का इलाका, देख पा रहे हैं आप लोग, ठीक है। और ये यहीं पे तराइन का युद्ध लड़ा गया, ये है दिल्ली का एरिया, बिल्कुल ठीक है, क्लियर है आप लोगों का। चलिए अब आइए बात करते हैं नेक्स्ट 1202 ईस्वी में। अब चूंकि यहीं से मोर्चा संभालेगा, ग्यारह सौ चौरानवे में हराने के बाद जो चंदावर का जो द्वितीय युद्ध होगा, फिर वो चला जाएगा गौरी वापस चला जाएगा, ठीक है, गजनी चला जाएगा। वहीं जो ख्वारिज्म जो, ठीक है, जो ख्वारिज्म का जो शासक था वहाँ उससे निपटने के लिए कई सारा अभियान में वहाँ पे निकल जाएगा। फिर इधर संभालेगा कौन, तो कुतुबुद्दीन ऐबक ही संभालेगा। और बारह सौ दो में देखिए बुंदेलखंड में जाके वहाँ का जो शासक होगा राजा परमार्दी देव, इसकी कहानी बड़ी, ठीक है, आ, रोचक है। राजा परमार्दी देव एक किला में रहता है, ध्यान रखिएगा, कालिंजर का किला, बिल्कुल उस किले को माना जाता है कि कुतुबुद्दीन ऐबक ने घेर लिया, लेकिन वो त्यागने के लिए, समझ रहे हैं ना, मतलब अपना वो पूरी तरीके से सरेंडर करने के लिए तैयार नहीं था। तो उसमें एक पानी था, ध्यान रखिएगा, सोते के रास्ते से पानी उसको मिलते रहता था, मिलते रहता था। उस पानी को जब बंद कर दिया गया तो राजा परमर्दि देव, ठीक है, अब, अब उसकी जो प्र, प्रजा थी किले में, कैसे पानी कहाँ से पिएगी, तो माना गया कि वहाँ पे, ठीक है, उसको बेबस कर दिया, परास्त कर दिया इस राजा परमार्दी देव को। और कालिंजर का बहुत ही इम्पोर्टेंट है, कालिंजर, महोबा और खजुराहो पर अधिकार कर लिया। पूरा पूरा अभी वर्तमान में देखिए कालिंजर का किला बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, बिल्कुल उत्तर प्रदेश के सीमा में, और खजुराहो मध्य प्रदेश में, ठीक है। तो यहाँ पे इन सारे क्षेत्रों पे अधिकार कर लिया। बारह सौ पाँच में देखिए खोखरों के विरुद्ध इसने गौरी का भी सहयोग किया। चूँकि अब जब ग्यारह सौ चौरानवे में जब गौरी गया है उधर तो एक युद्ध भी होगा, ठीक है, अंधभक्त का युद्ध, फिर अंधयुग का भी उसको युद्ध बोला जाता है, ख्वारिज्म शाह के, ठीक है, बीच में होता है। उसी में एक अफवाह फैल जाता है कि मोहम्मद गौरी मारा गया, लेकिन ठीक है, खोखरों के विरुद्ध फिर वो आएगा युद्ध करने के लिए। खोखर में कुछ सरदार लोग थे जो लाहौर के क्षेत्रों की तरफ जान रहे थे कि अब गौरी तो मारा गया, हमें जाना है, लेकिन फिर वो वापस लौट के आएगा गौरी, और उसमें फिर से ध्यान रखिएगा कुतुबुद्दीन ऐबक उसकी सहायता करेगा, गौरी का सहयोग करेगा और फिर ठीक है इन खोखरों को निपटा दिया जाएगा। अब यहाँ पे समझना है कि देखिए कितना इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है, इस चीज़ को आप समझने का प्रयास कीजिए। गौरी, ठीक है, गौरी की सैनिक योजना को पूरी तरीके से मूर्त रूप जो है ऐबक ही दे रहा है, और जो भी गौरी योजना तैयार कर रहा है ऐबक उसे कार्यान्वित कर रहा है, रणनीति बना रहा है गौरी, लेकिन उसका पूरा पूरा इम्प्लीमेंटेशन इस ऐबक के द्वारा किया जा रहा है। और माना गया देखिए कि मध्य एशिया अभियान में ध्यान रखिएगा ऐबक ने क्या किया कि भारत में अपने स्वामी की प्रसारवादी नीति को जारी रखा, अर्थात मध्य एशिया अभियान में जब जब जाता था गौरी, ऐबक भारत में पूरा मोर्चा अपना संभाल लेता था, अपना कंट्रोल कर लेता था। ठीक है, बिल्कुल ये कॉन्सेप्ट आपको लोग क्लियर होना चाहिए। और उसकी अनुपस्थिति में गोरी नहीं भी है तभी देखिए विजित प्रदेशों को तुर्कों के अधीन और राज्य विस्तार करने में कोई कसर नहीं छोड़ेगा। अब यहाँ पे बारह सौ छः में ध्यान रखिएगा, बारह सौ छः में अब देखेंगे तो गोरी की फिर मृत्यु हो जाएगी। मृत्यु के बाद से फिर मामला किस तरीके से करवट लेगा, मेरे साथ आप लोग बने रहिए। ठीक है, अब आइए नेक्स्ट बात करते हैं कुतुबुद्दीन ऐबक एक शासक के रूप में। आखिर एक शासक कैसे बना, थोड़ा सा बहुत ही रोचक ठीक है कहानी है, थोड़ा सा देखने का प्रयास कीजिए। देखिए गौरी का कोई पुत्र नहीं था, ध्यान रखिएगा। उसको अपने दासों पर बहुत इतना विश्वास था कि अपने जो वो ठीक है जिस कम्युनिटी से, जिस जाति से बिलोंग करता था, ऐसा माना जाता है कि अपने लोगों को ठीक है इस शासन व्यवस्था में बहुत अधिक भागीदारी नहीं देता था, बल्कि उसको आंख मूंद के अपने दासों पर विश्वास करता था। इसी बारे में तबकात नासरी में मिनहाजुस सिराज के द्वारा यहाँ पे लिखा भी गया है कि गोरी ने कहा था कि अन्य सुल्तानों को एक या दो बेटा हो सकता है, मेरे अनेक हजार बेटे हैं, अर्थात मेरे तुर्की गुलाम जो मेरे राज्यों के उत्तराधिकारी होंगे और जो मेरे बाद उन राज्यों के खुतबे में मेरा नाम सुरक्षित रहेंगे। माने होता है ना कि जाओ बेटा मेरा नाम ठीक है ऊंचा करके आना, अगर आप कुछ बन गए, IAS बन गए, कुछ ठीक है बड़ा कोई काम कर गए तो आपका नाम होगा ही होगा, लेकिन उसके साथ साथ आपके पिता का भी नाम लिया जाएगा। तो बिल्कुल ही अपने ठीक है एज ए समझ रहे हैं ना, एज ए अपने पुत्र टाइप का ये अपना बिहेव करते हुए नजर आ रहा है अपने दासों के साथ कि भाई ये लोग मेरा नाम को अमर रखेगा, खुतबा पढ़वाएगा, ठीक है, हमेशा मेरा नाम यहाँ पे याद किया जाएगा। तो कुछ इस टाइप का था गोरी का अपने दासों के प्रति लगाव।
अब यहाँ पे समझिए, मोहम्मद गौरी के प्रमुख दास हैं सब। इसमें से कुछ दास हैं जैसे यालदौज है, कुबाचा है और यहाँ पे है ये कुतुबुद्दीन ऐबक और चौथा यहाँ पे बख्तियार खिलजी। बख्तियार खिलजी को माना जाता है कि उसके समय का सरदार था। कितने लोग बोलते हैं कि कुतुबुद्दीन ऐबक एक सेनापति था, लेकिन कुतुबुद्दीन ऐबक अगर सेनापति होता तो बख्तियार खिलजी जब जीता बंगाल और बिहार को तो बिल्कुल ध्यान रखिएगा वो ठीक है ऐबक के अधीन होता, लेकिन ऐसा नहीं था। ध्यान रखिएगा ऐबक के अधीन वो नहीं था, बिल्कुल सेपरेट हो चुका था। तो बख्तियार खिलजी को भी ठीक है हम लोग यहाँ पे उसके गुलाम के तौर पे यहाँ पे हम लोग रखने का प्रयास कर रहे हैं। 1206 में गौरी की मृत्यु हो गई, ध्यान रखिएगा। और मृत्यु हुई तो उसका कोई भी उत्तराधिकारी नहीं था, कोई पुत्र था ही नहीं, किसी को डिक्लेयर भी नहीं किया कि भाई ये हमारा दास है तो बन जाएगा। इसीलिए तीनों दासों ने, ध्यान रखिएगा, तीनों या फिर इन चारों दासों ने गौरी के साम्राज्य को आपस में बांट लिया। भाई आपस में लड़ेंगे, मरेंगे, कटेंगे, इससे अच्छा है कोई बांट लेते हैं। लेकिन यही था, ध्यान रखिएगा, कुतुबुद्दीन ऐबक एक दास होने के साथ साथ गौरी का, ध्यान रखिएगा, दामाद भी था और दामाद का तो थोड़ा सा अधिक हक होता ही होता है। देखिए क्या हो रहा है इस बंटवारे में, क्या क्या बांटा गया। यालदोज देख रहे हैं, यालदोज को इस गजनवी का क्षेत्र दिया गया। ध्यान से देखते चलिए, यहाँ से मैप को देख लेंगे तो सारा का सारा चीज़ क्लियर हो जाएगा। देखिए ये वाला जो एरिया है किसको दिया गया, ये ठीक है यालदोज को दिया गया। दूसरे नंबर पे जो कुबाचा था इसको सिंध और मुल्तान का एरिया दे दिया गया। वर्तमान में यही जो पाकिस्तान का जो कुछ क्षेत्र है मान के चलिए, ये वाला एरिया देखिए कुबाचा को दे दिया गया। और यहाँ पे तीसरे नंबर में देखिए बख्तियार खिलजी को पूर्वी भारत का जो एरिया था, ये वाला बंगाल बिहार का, इस ये वाला बख्तियार खिलजी को दे दिया गया। और बाकी जो बच गया कुतुबुद्दीन ऐबक को यहाँ पे मिल गया, अर्थात सिंध मुल्तान उधर छोड़ दीजिए, बिहार बंगाल को छोड़ दीजिए। अब समस्त भारतीय जो क्षेत्र था, ये बीच वाला जो एरिया था, ध्यान से आप लोग देखते चलिए, नज़रें ठीक है गड़ाए रहिए, ये वाला जो बीच का जो एरिया था ये सारा का सारा किसको मिल गया, तो कुतुबुद्दीन ऐबक को यहाँ पे मिल गया। अब समझना है कि इन्हीं एरिया में बहुत सारे यहाँ पे राजपूत लोग भी रह रहे थे, जैसे कि कालिंजर में ले लीजिए, अजमेर में ले लीजिए, ठीक है, जो भी राजस्थान के एरिया है, दिल्ली के एरिया है, नीचे मध्य प्रदेश का एरिया है, यहाँ पे राजपूत लोग रहते थे। अक्सर उसका विरोध करते थे और विरोध तब और अधिक बढ़ गया जब इन राजपूतों को पता चला कि मोहम्मद गोरी मारा गया है और उसका दास भाई हम पे शासन करेगा। ये लोग किसी भी हद पे, ध्यान रखिएगा, उस चीज़ को बर्दाश्त करने वाला नहीं था। लेकिन यही है तलवार के, ठीक है, जिसकी तलवार पे धार होगा राज वही करेगा। अब इसको लगा कि भाई देखो कुतुबुद्दीन ऐबक को कि हमारे आसपास पूरा पूरा ठीक है सब यहाँ पे दुश्मन ही फैला हुआ है। चूँकि ये कुबाचा भी था, यालदौज भी था, इधर यहाँ पे ध्यान रखिएगा, इधर जो बख्तियार खिलजी था ये भी था। सबके सब यहाँ पे गिद्ध की तरह एक दूसरे के क्षेत्रों पे नज़र लगाया हुआ था कि जैसे कोई कमज़ोर होगा उसके क्षेत्रों को हम लोग हड़प लेंगे। तो इसीलिए इसको लगा कि जो भी हमको क्षेत्र मिला है साम्राज्य विस्तार से ज़्यादा, इसको लगा कि भाई उसको सुदृढ़ीकरण हम कर रहे हैं हम। माने एक होता है ना कि जितना क्षेत्र है आपके पास, ठीक है, जितना है आप उसी में खुश रहिए, उसको मेंटेन करिए, वेल मेंटेन करके चलाइए, ठीक है, मस्त रहिए। कुछ इसी टाइप का भाव रखता है इसके अंदर भी कि राज्य की सुरक्षा की ओर इसने ध्यान देना शुरू किया। जितना क्षेत्र है हमको साम्राज्य विस्तार नहीं करना है, जितना मिला है उसी में हम अपने कार्यों को अंजाम देंगे। इसी संदर्भ में यहाँ पे कहा जा रहा है कि भारत में कुतुबुद्दीन ऐबक के राजनीतिक जीवन के चरण। अब देखिए थोड़ा सा सिंप्लीफाई करने के लिए यहाँ पे एक स्टेप बाय स्टेप मैंने कर दिया है कि कैसे वो आगे बढ़ रहा है। प्रथम टाइम पीरियड था ग्यारह सौ बानवे से बारह सौ छः तक। इस समय तक तो देखिए वो गुलाम ही था मोहम्मद गौरी का, तो सैनिक गतिविधियों में पार्टिसिपेट करता रहा और ये हमने ऑलरेडी देख लिया है। दूसरा कार्य होगा देखिए बारह सौ छः में ही, ध्यान रखिएगा, दिल्ली सल्तनत की स्थापना होगी, ठीक है, दिल्ली का शासक बनेगा और बारह सौ छः से लेकर बारह सौ आठ तक वो राजनीतिक कार्यों में पूरी तरीके से लगा रहेगा। और तीसरा देखेंगे तो बारह सौ आठ से लेकर बारह सौ दस के बीच में दिल्ली साम्राज्य का ये मानचित्र निर्मित करने में लगा रहेगा। मानचित्र माने सुदृढ़ीकरण, माने समझ रहे हैं ना, जो भी विकास का डेवलपमेंट का काम होगा वो यहाँ पे करने का प्रयास करेगा। तो पहला फेज तो हमने देख लिया है। दूसरा फेज आइए हम लोग देखते हैं, बारह सौ छः से लेकर बारह सौ आठ तक राजनीतिक कार्य इसके द्वारा क्या क्या किया गया। तो सिंहासन रूढ़ है पहला, देख पा रहे हैं आप, ठीक है, मतलब पच्चीस जून दो हज़ार छः को ये गद्दी पर बैठा, ध्यान रखिएगा एक औपचारिकता, ठीक है, दिल्ली का गद्दी पर बैठा, लेकिन दिल्ली की गद्दी पर बैठा है लेकिन अपनी राजधानी कहाँ बनाया गया, लाहौर बनाया गया। देख रहे हैं कुतुबुद्दीन ऐबक को भारत का राजमुकुट युद्ध के मैदान में मिला हुआ था और माना गया कि उसने तलवार के दम पे उठा के पहन लिया। और यहाँ पे जो भी भारतीय जो शासक थे, खासकर क्षत्रिय शासक थे, देखते रह गए, राजपूत शासक थे। सोचिए कितना उस समय शर्मिंदगी वाली बात है कि आपस में लोग मरते लड़ते गए और एक गुलाम आके दिल्ली सल्तनत का शासक बन गया, भारत का शासक बन गया। अपने आप में बहुत अधिक उस समय के संदर्भ में देखा जाए तो शर्म की बात है। उसके बाद से देखिए सुल्तान की उपाधि इसने ग्रहण नहीं किया, ध्यान रखिएगा सुल्तान की उपाधि ग्रहण नहीं किया क्योंकि जब इसके, ध्यान रखिएगा, जब इसके आका की अर्थात गोरी की मृत्यु हो गई थी तो गोरी की एक ही अरमान था कि भाई हमारा खुतबा पढ़वाया जाए, और गोरी का ये दास भी था, ये भी एक बहुत बड़ा फैक्ट है, ध्यान रखिएगा। तो सुल्तान की उपाधि ग्रहण नहीं किया बल्कि ये मलिक और सिपाह, ठीक है, जो सलाहदार था, ठीक है, मैंने सिपाह सलाह बोलते हैं ना, जो ऑलरेडी गोरी ने दिया था, इसी पद को ये धारण करके, ठीक है, दिल्ली के गद्दी पर बैठा। तो प्रश्न पूछता है, ठीक है, कि कुतुबुद्दीन ऐबक ने कौन सा पद धारण किया था, तो मलिक और ध्यान रखिएगा सिपाह सलाहकार का, ठीक है, पद यहाँ पे धारण किया हुआ था। और अपने नाम का ना खुतबा पढ़वाया ना ही ये सिक्के चलवाया, क्योंकि इसको लगता यही था बार बार, मैंने होता है ना कि एक ऑनेस्ट दास के रूप में इसको कह सकते हैं, चाहता तो बहुत कुछ कर सकता था लेकिन नहीं, इसको लगा कि भाई बार बार इसको इंटरनल फीलिंग आ रहा था कि भाई हम दास हैं, दास हैं, और दास का भाई ऐसा नहीं है कि भाई हम खुतबा पढ़वाएं अपने नाम का, ना सिक्के चलवाए। तो इसीलिए इसने जो भी खुतबा वगैरह पढ़वाया मोहम्मद गोरी के नाम से पढ़वाया, ध्यान रखिएगा। दिल्ली का इसीलिए इसको माने टेक्निकल दृष्टिकोण से देखा जाए तो स्वायत्त शासक नहीं माना जा सकता है, क्योंकि शासक मतलब क्या है भाई, सोवरन हो पूरा का पूरा, अपना डिसीजन खुद से ले सके, पूरी तरीके से वो स्वतंत्र हो। लेकिन ये चीज़ ध्यान रखिएगा एक दास के अंदर मौजूद नहीं था, इसीलिए इतिहासकारों के द्वारा दिल्ली का स्वायत्त सुल्तान इसको नहीं माना जाता है। एक स्वायत्त सुल्तान के रूप में आगे चल के जब इसका दामाद आएगा इल्तुतमिश तो उसको माना जाता है। और ये माना जाता है कि चलो एक GULAM VANSH का संस्थापक के रूप में इसको जरूर जाना जाएगा। प्रश्न पूछ देगा GULAM VANSH की, ठीक है, स्थापना किसने किया, तो हो जाएगा कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा। राजधानी इसने कहाँ बनाया, लाहौर में बनाया। अब लाहौर में क्यों बनाया हुआ इस चीज़ को समझना है आपको। देखिए दो हज़ार, सॉरी दो हज़ार छः नहीं है, बारह सौ छः है, ठीक है, इसको आप करेक्ट कर लीजिएगा, थोड़ा सा गड़बड़ हो गया है, बारह सौ छः, ठीक है। बारह सौ छः में जब कुतुबुद्दीन ऐबक की, सॉरी बारह सौ छः में जब मोहम्मद गोरी की मृत्यु हो गई तो ये भी वही था। माना गया कि उसमें जब उसकी मृत्यु हो गई तो भेजा उसने कि जाओ तुम दिल्ली में जाओ, अपना शासन करो, कंट्रोल करो। लेकिन वहाँ के लोगों ने बिल्कुल ही अपने इससे भी इमोशनली अटैचमेंट थे इस कुतुबुद्दीन ऐबक से, और उन लोगों द्वारा बोला गया कि भाई तुम यहीं रहो, यहीं रहो, लेकिन दिल्ली का शासन प्रशासन चलाओ, डजेंट मैटर। इसीलिए माना गया कि लाहौर देखियो लगभग चार साल में, ठीक है, चार सालों में कभी एक आध बार ही वो दिल्ली आया होगा, बल्कि वो चार का चार साल ये लाहौर ही रह गया। लाहौर रहने का दूसरा भी कारण था, अभी हम लोग आपको, ठीक है, अब अभी मैं आप लोगों को समझाऊंगा वो दूसरा कारण यहाँ पे क्या था। अब देखिए इसकी सत्ता को जो औपचारिक जो मान्यता थी वो दो वर्ष इसको बाद मिला। कहाँ से मिला देखिए, तो बारह सौ आठ में मिला इसको। मोहम्मद गोरी का एक उत्तराधिकारी हुआ गयासुद्दीन मोहम्मद। अब ये गयासुद्दीन मोहम्मद को लेकर आपको कन्फ्यूजन नहीं करना है, ध्यान रखिएगा, क्योंकि गोरी का लोग सिर्फ गोरी सब दो भाई था, एक गयासुद्दीन था और दूसरा खुद यहाँ पे गोरी था। तो गयासुद्दीन मोहम्मद के द्वारा इसको बोला गया कि चलो भाई बहुत तुम योग्य दास हो, बहुत अच्छे तरीके से काम किए हो, तुमको हम दासता से मुक्त करते हैं। अर्थात जो भी एक डॉक्यूमेंटेशन की प्रक्रिया होती थी, होता है ना कि आज से तुम हमारा दास नहीं हो, और बोला कि मैं तुमको दास नहीं मानता हूँ, मैं तुम्हें सुल्तान स्वीकारता हूँ। अब यहाँ से फिर एक प्रश्न बन सकता है कि दिल्ली का वास्तविक सुल्तान कौन हो सकता है। फिर भी ये ध्यान रखिएगा कुतुबुद्दीन ऐबक दिल्ली का वास्तविक सुल्तान नहीं हो सकता है, क्योंकि एक तुर्क।
मुस्लिम के द्वारा अगर इस कुतुबुद्दीन ऐबक को सुल्तान माना जा रहा है तो इसका मतलब कि वो सुल्तान सिर्फ और सिर्फ उसके लिए है, सारे लोगों के लिए नहीं है। क्योंकि सुल्तान का जो पद जो देता था, ध्यान रखिएगा, खलीफा, वही जो मुस्लिम धर्मगुरु जो बैठा था, उस खलीफा के द्वारा सुल्तान पद जिसको दिया जाता था उसको लोग खलीफा माने उसको लोग सुल्तान बुलाते थे। और उस खलीफा ने ध्यान रखिएगा आगे चल के इल्तुतमिश को, इल्तुतमिश को मेरी बात ध्यान से सुनिए, इल्तुतमिश को पहली बार उसने सुल्तान का पद दिया। इसीलिए दूसरा प्रश्न बनता है कि दिल्ली का सुल्तान, प्रथम सुल्तान कौन था, तो उसका जवाब हो जाएगा इल्तुतमिश। अब देखिए ऐबक के पास अब अब ये सुल्तान मान लिया, ठीक है, गयासुद्दीन मोहम्मद, तो जो भी एक होता है ना राज सिंहासन से संबंधित जो भी वस्तुएं जैसे सिंहासन, छत्र, दूरभाष, पताका, झंडा उंडा, नकारा भेजकर यहाँ पे सुल्तान की पदवी को, ठीक है, ये बोला कि भाई तुम ग्रहण कर लो। भारत में अब यहीं से माना गया कि दिल्ली सल्तनत की स्थापना हो गई। और देखिए स्वतंत्र सत्ता की भी स्थापना हो गई 1208 में। ये भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि 1206 से 1208 के बीच एक गुलाम के द्वारा किया जा रहा था, लेकिन 1208 में जब उसको आज़ाद कर दिया गया तो एक स्वायत्त सत्ता के रूप में कुतुबुद्दीन ऐबक पूरी तरीके से अब दिल्ली सल्तनत का शासक बन गया। अब देखिए यहाँ पे नेक्स्ट, इसने कुछ उपाधि धारण किया था, जैसे कुरान खां, बड़ा अच्छा कुरान, ठीक है, पढ़ता था तो कुरान खां, बहुत अधिक लाखों में दान देता था, बहुत अधिक, ठीक है, लिबरल था तो लाख बख्श भी इसको बोला गया। और इसके अलावा पीर बख्श, हालिम द्वितीय इसका, ठीक है, अदर नामों से भी पुकारा गया। और ये इंपॉर्टेंट हो सकता है, मिनहाजुल सिराज के द्वारा इसको हातिम ताई बोला गया, ध्यान रखिएगा, हातिम ताई इसको बोला गया। हाथी वगैरह में काफ़ी लोग सफ़र करता था। एक विद्वान भी सब, ठीक है, कुछ विद्वान भी इसके दरबार में रहता था, जैसे हसन निजामी, बड़ा फेमस नाम है, ध्यान रखिएगा, हसन निजामी और फ़ख्र मुदब्बिर जैसे विद्वान लोग भी, ठीक है, इसकी राज दरबार की शोभा बढ़ाते थे। अब बात करते हैं हम लोग कुतुबुद्दीन ऐबक की कठिनाइयाँ, क्या इसको चैलेंज मिला था। इस चैलेंज को आपको समझना है ना, तो ये समझिए कि इस समझ चैलेंज को समझ जाएंगे तो अगला टॉपिक इल्तुतमिश को समझने में कहीं भी दिक्कत नहीं होगा, क्योंकि उसके बाद जस्ट वहीं आने वाला है। देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, क्योंकि इसका विस्तार देखेंगे तो उत्तर पश्चिम सीमा से लेके ये वाला जो एरिया था, ध्यान रखिएगा, पूरा पूरा मध्य भारत तक, पूरा पूरा, ठीक है, इस कुतुबुद्दीन ऐबक का ही एरिया था। देखिए यहाँ पे कुतुबुद्दीन ऐबक के इसमें अगर देखा जाए तो कुछ प्रतिद्वंदी सब भी मौजूद था, क्योंकि ऑलरेडी देखिए पश्चिम के क्षेत्रों में ख्वारिज्म शाह इधर, ठीक है, ईरान के क्षेत्रों में ऑलरेडी वो मौजूद था, ध्यान रखिएगा, ख्वारिज्म का जो शाह था। इसके अलावा यलदौज भी था, वही जो ठीक है सब दास था सब, कुबाचा था, बंगाल बिहार का जो विजय किया हुआ था जो, ठीक है, बख्तियार खिलजी था, ये भी था। लेकिन इस बख्तियार खिलजी के बारे में बताना चाहता हूँ कि 1206 में देखिए बख्तियार खिलजी की भी जब तिब्बत अभियान करके लौटा हुआ था तो उसकी भी हत्या कर दी गई थी एक सरदार के द्वारा। तो जो वहाँ का जो सरदार सब था, ध्यान रखिएगा, वो सब काफ़ी उपद्रव मचा रहा था, तो वहाँ पे भी उसको चैलेंज मिल रहा था। खिलजी सरदारों ने अपनी शक्ति और प्रभाव को दिखाना यहाँ पे शुरू कर दिया था और कालिंजर और ग्वालियर स्वतंत्र हो गया था। जैसे ही लोगों को पता चला कि भाई गोरी मारा गया है तो हमको एक दास के अधीन नहीं रहना है, ये लोग बिल्कुल अपना तलवार उठा लिया, ये सब भी देखिए स्वतंत्र हो गया। तो कुल मिला के आप देख रहे हैं कि पूरा का पूरा ये जो चैलेंज मिल रहा है कुतुबुद्दीन ऐबक को, एक क्षेत्र से नहीं बल्कि बीच में एक घिरा हुआ है। अब कैसे इन सारे चीज़ों से निपटता है, बहुत इंटरेस्टिंग है। देखिए अब इसको लगा कि भाई प्रशासनिक व्यवस्था को नष्ट करने के लिए, क्योंकि आपको मैंने पहले ही बता दिया है कि अब इसके दिमाग में नहीं था कि हमें अपना साम्राज्य विस्तार करना, इसको यही था कि जितना क्षेत्र मुझे मिला है यहाँ पे प्रशासनिक व्यवस्था, लॉ एंड ऑर्डर पूरी तरीके से मेंटेन किया जाए, सैनिक गतिविधियों के माध्यम से कोई समस्या नहीं आना चाहिए, ताकि कोई क्षेत्र, ठीक है, आ, मेरे दुश्मनों के द्वारा हड़प ना लिया जाए। इसीलिए अब कुतुबुद्दीन ऐबक के पास दो कार्य करने को था। प्रथम था कि भाई हर हाल में हमें प्रशासनिक व्यवस्था को सुदृढ़ करना है, और दूसरा था कि अपने प्रतिद्वंदियों से निपटना है। देख पा रहे यही है कालिंजर का दुर्ग, ठीक है, ध्यान से आप लोग देखते रहिए। वर्तमान में उत्तर प्रदेश का, ठीक है, बांदा जिला का भाग है ये। अपनी स्थिति को सुदृढ़ करने के लिए सबसे पहले वैवाहिक संबंध स्थापित किया। अब इस वैवाहिक संबंध को लेकर बार बार मुझे, ठीक है, एंशिएंट एरा में याद आता है किस प्रकार से देखिए मगध का जो शासक था, ठीक है, और बिंबिसार के द्वारा वैवाहिक संबंधों के माध्यम से अपने साम्राज्य विस्तार करने का प्रयास किया। देखिए एक मुस्लिम होते हुए यही कर रहा है, वैवाहिक संबंध स्थापित किया। यल्दोज की पुत्री से जो इसका दुश्मन बन चुका था विवाह कर लिया। दूसरा दुश्मन था इसका कुबाचा, कुबाचा को, ठीक है, अपनी बहन से ब्याह करा दिया। जैसे उसकी बहन गई सब मैनेज कर ली, कुबाचा भी उसका अधीनता स्वीकार कर लिया। और तीसरा नंबर पे ध्यान रखिएगा इल्तुतमिश, इसका ये, ठीक है, दास था, तो काफ़ी योग्य दास था, तो इस दास से अपनी पुत्री का भी विवाह करा दिया। अब देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, थोड़ा समझने का प्रयास कीजिए, आखिर ये कुतुबुद्दीन ऐबक ऐसा क्यों कर रहा है। तो नंबर वन है यहाँ पे ख्वारिज्म शाह। सबसे बड़ा जो चैलेंज था कुतुबुद्दीन ऐबक के लिए यही था, ख्वारिज्म का जो शाह था। देख पा रहे हैं ये है पूरा पूरा इधर ईरान का जो एरिया है ऐसे फैला हुआ था ख्वारिज्म शाह का इलाका, सोचिए। और इसका जो क्षेत्र है देखिए तीन तीन भागों में पूरा पूरा तीन चार भागों में बट गया है। अब इसको हमेशा डर लगा था, था कुतुबुद्दीन ऐबक को कि अगर ख्वारिज्म शाह अगर पूरब की तरफ आया, इधर इधर आया, तो अब तो भाई बिल्कुल बच चुका है सब। यालदौज, कुबाचा, ये दोनों अपने आप में सबका पट नहीं रहा है, तो समस्या तो होगा ही होगा। इन दोनों के क्षेत्रों को जीतते हुए वो हमारे यहाँ तक लाहौर, दिल्ली तक पहुँच जाएगा और हमारे क्षेत्रों को भी कंट्रोल में कर लेगा। इसीलिए इस ख्वारिज्म शाह को बैलेंस करने के लिए देखिए वो क्या कर रहा है, ख्वारिज्म शाह की बढ़ती हुई शक्ति, ठीक है, उसकी नज़र गजनी पर थी। गजनी पे आ जाएगा तो भाई कहाँ ये सब रुकता है, ठीक है, मुल्तान में आ जाएगा, लाहौर में आ जाएगा, दिल्ली में आ जाएगा, सब वो सब, ठीक है, समझ रहे हैं ना, इतना लालची शासक एक अपने साम्राज्य को किस हद तक विस्तार कर ले, वो सब छोड़ ही नहीं सकता था। इसीलिए यहाँ पे देखा कि भाई ये जो यालदौज है मुकाबला करने में असमर्थ है, इससे तो कुछ होने वाला है नहीं, और गजनी पर ख्वारिज्म शाह का अधिकार हो जाता है तो वह दिल्ली पर भी अपना दावा कर सकता है। ऐबक की मुख्य घटना यही था कि भारत को हर हाल में जो सोने की चिड़िया मैंने बोलते हैं ना, एक मैंने आ, सोने की, ठीक है, मुर्गी देने वाला अंडा मिल गया है, इसको हमेशा मध्य एशिया की राजनीति से पृथक करना है, क्योंकि इन क्षेत्रों में धीरे धीरे देखेंगे तब यही टाइम पीरियड है, अब धीरे धीरे मंगोलों का भी उदय होगा, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो देख पा रहे हैं यालदौज से कुतुबुद्दीन ऐबक का संबंध देखिए कैसे मैनेज किया है, कितना दिमाग लगा रहा है वो। शासन के आरंभ में बोला जा रहा है कि यलदौज और कुबाचा के साथ उसका मित्रता था। अब कुबा, ध्यान रखिएगा, ये है यलदौज और ये है कुबाचा, दोनों से मित्रता था, लेकिन धीरे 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 चूंकि अब इसकी भी सीमा इधर लग रही है, इसकी भी इसकी सीमा लग रही है, समस्या होने लगा, ठीक है, दोनों को नहीं तीनों को समस्या होने लगा। यालदौज को अपने आप को एक गोरी का मानता था कि भाई हम ही सबसे योग्य, ठीक है, गोरी के दास थे, इसीलिए उसका जो ओरिजिनल उत्तराधिकारी हम हैं, अपने आप को मानता था। गोरी के उत्तराधिकारी जो था गयासुद्दीन महमूद, ध्यान रखिएगा, ठीक है, वही जो ध्यान रखिएगा, गोरी के उत्तराधिकारी इन द सेंस उसका जो भाई था छोटे क्षेत्रों पे वो रह रहा था, गयासुद्दीन महमूद को भी दासता से मुक्त कर दिया जैसे उसने कुतुबुद्दीन ऐबक को किया हुआ था, और बोला कि गजनी पर शासन करो भाई, हमें कोई दिक्कत नहीं है। अब इसी से प्रेरित होकर देखिए यहाँ पे है गजनी पे, और सीधे आके इसके क्षेत्रों पे, कुबाचा के क्षेत्रों पे, पंजाब के क्षेत्रों पे उसने आक्रमण कर दिया। सोचिए, पंजाब के क्षेत्रों पर आक्रमण कर दिया, यही जो कुबाचा है और इधर जस्ट वहीं पे लाहौर है, ध्यान रखिएगा, जो कुतुबुद्दीन ऐबक वहीं से अपना शासन प्रशासन चला रहा था, वहाँ पे इसने अटैक कर दिया। और 1208 में ऐबक को लगा कि भैया इसको सबक सिखाना पड़ेगा, उसको पराजित कर दिया और गजनी पर कुछ समय के लिए अधिकार कर दिया। लेकिन यही था कि यालदौज का गजनी में काफ़ी क्रेज था, वहाँ के जो भी अमीर लोग थे, प्रजा समझ रहे हैं ना, सरदार वगैरह जो भी थे, यालदौज के समर्थक लोग थे, लगे लोग सब विद्रोह करने के, भाई गजनी माने ऐबक तुम गजनी से वापस जाओ, वापस जाओ। लेकिन ये ऐबक बहुत होशियार था, उसको लगा कि नहीं भाई ऐसे तो हम नहीं जाएंगे, और उसको पूरी तरीके से समझ रहे हैं ना, मैंने माना जाता है कि उसको एकदम वैवाहिक संबंध में बांधने के लिए यल्दौज को बाध्य किया और उसकी पुत्री से विवाह कर लिया। देखिए यल्दौज की पुत्री से विवाह कर लिया। अब पंजाब पर आक्रमण करने की चेष्टा नहीं कर सकता था। अब यल्दौज दुश्मन दुश्मन नहीं रहा, बल्कि अब दोस्त हो गया। अब अगर ख्वारिज्म का जो शाह अगर अटैक करता तो ये दोनों मिल के अब यहाँ पे लड़ सकते थे। अब दूसरा चैलेंज बचा था कुबाचा। कुबाचा को भी इसने वैवाहिक संबंध में बांधा। गौरी की जब मृत्यु हो गई तो ये भी इसको भी लगा था कि भाई हम उसके योग्य दास थे, स्वतंत्र शासक की भांति ये भी बिहेव करने लगा था। अब उसको मैनेज करने के लिए अपनी बहन को दे दिया। देखिए बहन का विवाह उससे कुबाचा के साथ कर दिया। अब बहन गई उसकी, ठीक है, ऐबक की पूरा मैनेज कर ली। खुद कुबाचा ने कुतुबुद्दीन ऐबक की अधीनता स्वीकार कर लिया। अब देखिए अब दोनों जो एरिया है, यल्दौज वाला कुबाचा वाला, सब अब इस, ठीक है, कुतुबुद्दीन ऐबक के अंडर कंट्रोल में है। अर्थात अब ख्वारिज्म का शाह अगर कुछ भी करे तो ये लोग मिल के उसका सामना कर सकते थे। लेकिन मैं बार बार बात बोल रहा हूँ कि इधर जो ध्यान रखिएगा, धीरे धीरे मंगोल एम्पायर फैल रहा है। धीरे धीरे अब देखेंगे जो भी इधर मुस्लिम जो शासक होगा पूरी तरीके से, माने मंगोलों मंगोलों ने तो लगा था कि भाई एक समय के लिए मुस्लिमों को पूरे नक्शे से सब मिटा के रख देगा, इतना मार काट मचाया, इतना मारा है काटा है सब कि मैं बता नहीं सकता हूँ। उसके बाद बात करते हैं हम लोग बिहार बंगाल अभियान। अब एक चैलेंज और बचा था बख्तियार खिलजी वाला जो क्षेत्र था। देखिए वहाँ पे क्या हो रहा है, गौरी था, देखिए यहाँ पे गौरी का मैंने जो सरदार था, ठीक है, दास था, ज़्यादा कहना बेटर होगा। बख्तियार खिलजी ने पूर्वी में ध्यान रखिएगा तुर्की सत्ता की स्थापना किया था बंगाल बिहार विजय अभियान के दौरान, जो इतना घटिया काम किया हुआ था, नालंदा विश्वविद्यालय व दंतपुरी विक्रमशिला विश्वविद्यालय को जला दिया था, ये वही बख्तियार खिलजी था, ध्यान रखिएगा। बिहार बंगाल का विजय किया था, ठीक है, और बंगाल का, ठीक है, वहाँ का जो राजधानी था नदिया उस समय था, ध्यान रखिएगा, नदिया पे कब्जा भी किया था, लेकिन नदिया को छोड़ के लखनौती को राजधानी बनाया और उसके बाद तिब्बत अभियान के लिए चला गया। तिब्बत अभियान से जब वापस लौटा बीमार पड़ गया और उसी का एक सरदार था, ध्यान रखिएगा, अली मर्दान खां के द्वारा उसकी हत्या कर दिया गया। अब अली मर्दान खां अपने आप को बिल्कुल स्वतंत्र घोषित कर दिया कि हम स्वतंत्र हैं, लेकिन यही है कि तुर्क जो कम्युनिटी थी वहाँ पे अब इसको दबाने में लग गई कि भाई असली जो हमारा शासक था बख्तियार खिलजी ही था। इसी दरमियान आप देखेंगे तो कुछ घटना होती है। खिलजी जो सरदार था, ध्यान रखिएगा, खिलजी का जो भी सरदार था, आसपास के जब होते थे ना अमीर वगैरह जो भी उसके जो, ठीक है, जो लग लगा वाले जो लोग थे, उनके विरुद्ध देखिए यहाँ पे उसके विरुद्ध विद्रोह कर दिया और अली मर्दान को कैद कर दिया गया कि तुमने भाई बख्तियार खिलजी को मारा हुआ है, ध्यान रखिएगा, और उसके जगह मोहम्मद सेरा को गद्दी पर बैठा दिया गया।
इसी तरह देखिए अली मर्दान भाग कर कुतुबुद्दीन ऐबक से मिला कि भाई ऐबक हमको बचाओ, हमारी ठीक है जो भी है ठीक है आ, मेरी अधीनता को ठीक है मैंने हमारी अधीनता को स्वीकार करो, किसी तरह हमको उस बंगाल के क्षेत्र को दिलवा दो। और ऐबक के इक़्तिदार, अब यही इक़्तिदारी व्यवस्था देखिए धीरे धीरे तो ये गौरी के समय से आ ही गया था इक़्तिदार, ये किसी एक क्षेत्र में एक ठीक है अपने व्यक्ति को रख दिया गया, वहाँ पूरा पूरा कंट्रोल कर रहा है बिल्कुल आज के ठीक है गवर्नर मुख्यमंत्री टाइप का। तो ऐबक इक़्तिदार था उस समय कैमाज रूपी था, ध्यान रखिएगा कैमाज रूपी, वो अवध का ध्यान रखिएगा उस समय उसके अंडर कंट्रोल में था। तो अवध वर्तमान में यूपी, ठीक है यूपी का जो एरिया है वहाँ से बंगाल तो नज़दीक ही पड़ेगा। अवध का वे ठीक है जो कैमाज रूपी था गया, मोहम्मद शेरा को पराजित कर दिया। और उसके बाद से अली मर्दान को पुनः देखिए बंगाल का इक़्तिदार अर्थात उसको सूबेदार बना दिया गया। अब सोचिए पश्चिम सीमा भी पूरी तरीके से सेफ हो गई, पूर्वी सीमा में फिर से अली मर्दान आ गया और ये पूरा का पूरा देखिए देख रहे हैं ना बंगाल भी बिहार भी ध्यान रखिएगा पूरा का पूरा उस दिल्ली सल्तनत के अंडर कंट्रोल में आ गया। तो कुल मिला के इस टाइप का आपको मैप बनते हुए आपको दिखाई देगा। ये जो एरिया है पूरा का पूरा अब ये कुतुबुद्दीन ऐबक एरिया है। बीच में कहीं कहीं जैसे कालिंजर वगैरह में ध्यान रखिएगा, ग्वालियर वगैरह में कुछ ठीक है राजपूत शासक वो सबका विरोध करते हुए नजर आएगा। देख पा रहे हैं यहाँ पे बंगाल दिल्ली सुल्तान के अधीन हो गया। अब ऐसे ही आप पढ़ते चलेंगे ना तो चीज़ें अपने आप से एक दूसरे से कोरिलेट होती चली जाएंगी। बस थोड़ा सा और है, अभी लास्ट जहाँ से प्रश्न भर भर के आता है वो पोर्शन है आर्ट एंड कल्चर वाला पोर्शन। तो राजपूत राज्य पर नियंत्रण और कुतुबुद्दीन ऐबक की देखिए यहाँ पे मृत्यु कैसे हो रही है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए जब गौरी की मृत्यु हो गई तो जो भी राजपूत राज्य भी अपने आप को ठीक है as a independent as a स्वतंत्र तरीके से ट्रीट करने लगे। और कालिंजर और ग्वालियर के जो लोग थे वहाँ के, ध्यान रखिएगा तुर्कों के हाथ से ही निकल गया, क्योंकि अब कुतुबुद्दीन ऐबक तो चला गया लाहौर, लाहौर से अब देखिए आएगा इधर ग्वालियर की तरफ, कालिंजर की तरफ कितना दूर है, तब तक तो मामला दिक्कत ही हो जाएगा। आगे चल के जब देखेंगे तो कैसे आगे चल के मुगल काल में जब औरंगजेब आएगा, उत्तर से दक्षिण, पूरब से पश्चिम, जिस जगह को छोड़ता है वहाँ पे विद्रोह हो जाता है। बेचारा घोड़ा लेके कितना दौड़ेगा, यातायात का तो साधन नहीं था कोई उस समय, हवाई जहाज़ नहीं था कि भाई उठाया और एक घंटे में पहुँच गया वहाँ पे। घोड़ा से दौड़ते दौड़ते बेचारा का हालत ख़राब हो जाता था, बेचारा मर उसी में ठीक है पिस के रह गया। तो समझना है आपको, कालिंजर और ग्वालियर तुर्कों के हाथ से निकल गया। अब यहाँ पे जो बदायूं में उस समय गवर्नर बनाया गया था या फिर इख्तिदार आप कह सकते हैं, इल्तुतमिश को बनाया गया था। माने इल्तुतमिश कौन था? कुतुबुद्दीन ऐबक का दामाद, ध्यान रखिएगा। तो इसको बनाया गया था। फर्रुखाबाद का जो एरिया था, ऐसा माना गया कि तुर्कों को वहाँ से भी ठीक है पूरी तरीके से जो भी लोग थे, हिंदू लोग थे, भाई निकाला जाने लगा कि भाई जाओ यहाँ से, जाओ यहाँ से।
अब इसकी जो मृत्यु हुई देखिए 1210 में, वही लाहौर में बेचारा चौगान खेल रहा था। पोलो बोलते हैं ना, पोलो जो खेल है घोड़ा में चढ़ के खेला जाता है, वहीं खेल रहा था, घोड़े से गिरकर एकदम मर गया, अकस्मात मृत्यु हो गई। देखिए ठीक है, निर्णायक कार्रवाई यहाँ पे नहीं कर सका, अर्थात अपने अंतिम वक्त तक जाते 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 राजपूत शासकों को पूरी तरीके से ऐबक ने कंट्रोल नहीं किया, लेकिन फिर भी एक बहुत बड़ा जो क्षेत्र था इसके अंडर कंट्रोल में था। ठीक है, अब इसकी जो कब्र है लाहौर में है, देख पा रहे हैं बहुत डेंटिंग पेंटिंग में है इसका काफ़ी, ठीक है, मेंटेन करके लाहौर में इसकी कब्र को यहाँ पे रखा गया है वर्तमान में। यही है कुतुबुद्दीन ऐबक की पूरी की पूरी, ठीक है, लाइफ, ठीक है। लेकिन उसका लाइफ का जो एक अहम पार्ट है, ध्यान रखिएगा, दिल्ली साम्राज्य का मानचित्र निर्मित कैसे किया, वो किया स्थापत्य कला के माध्यम से। देखिए क्या हो रहा है, भारत में इस्लामी वास्तुकला का यहीं से एंट्री माना जाता है, क्योंकि अभी बहुत सारा अटैक हो चुका था, लेकिन ठोस एक अस्थायी साम्राज्य का जब विकास होगा तभी तो मुस्लिम अपनी स्थापत्य शैली को यहाँ पे सब डेवलप करेगा। लेकिन अब वो चीज़ आ चुका था और इसी दरमियान आप देखेंगे तो कुछ इस टाइप का गुंबद निर्माण और मेहराब निर्माण कला को प्रोत्साहन मिलने लगा। मैंने गुंबद समझ रहे हैं ना, अभी तक मंदिर वगैरह जो बन रहा था भारत में, मंदिर था, मंदिर के साथ साथ जैन मंदिर हो गया, स्तूप चैत्य था, बिहार था, लेकिन अब गुंबदकारी संरचना सोचिए अपने आप में एक नया चीज़ था। तो ध्यान रखिएगा, गुंबद निर्माण, मेहराब निर्माण का जो कला माना जाता है, पहले रोम में ये सब बनता था। रोम में मतलब बाइजेंटाइन जो एम्पायर हुआ करता था, वहीं बाइजेंटाइन एम्पायर था जो कभी रोमन साम्राज्य का, ठीक है, भाग ही हुआ करता था, पूर्वी रोमन साम्राज्य और पश्चिमी रोमन साम्राज्य। तो पूर्वी रोमन साम्राज्य को ही बाइजेंटाइन साम्राज्य के नाम से जाना गया। इसी बाइजेंटाइन साम्राज्य में आगे चल के मुस्लिमों का कंट्रोल हो, मतलब पूरी तरीके से हो जाएगा, जिसको ऑटोमन एम्पायर के नाम से भी जाना जाता है। तो देखिए यहाँ पे अरब, इसके अलावा यहाँ पे भारत, रोम से, ठीक है, अरब आया, अरब से होते फिर भारत में आ गया, गुंबद निर्माण और मेहराब। देख पा रहे हैं कुछ इस टाइप की संरचना। आप तो आज वर्तमान में पूरा पूरा भरा है, ठीक है, जितने भी आप मस्जिद वगैरह देखेंगे। चित्र इसमें क्या थी, तो जो भी इसकी दीवार वगैरह होता था इसमें कुरान की आयतें लगाया जाता था। कुरान की आयतें, ठीक है, स्वास्तिक, ज्यामितीय संरचना, फूल पत्ती, ऐसी चीज़ों को आप देखेंगे ना तो मुस्लिम जो मस्जिदों वगैरह में देखेंगे उनके दीवारों वगैरह में आपको लगा हुआ नजर आएगा। लेकिन मनुष्य और पशुओं का जो चित्र है इसमें एकदम वर्जित है। जिसे होता है ना, जैसे हिंदू मंदिर में हो गया या फिर चैत्य स्तूप में हो गया, वहाँ पे वो मनुष्य और पशुओं का प्रयोग किया जाता है, लेकिन इसमें प्रयोग पूरी तरीके से वर्जित है। अब इसी को आधार बना के देखिए कुछ निर्माण कार्य भी हुआ है, जैसे अढ़ाई दिन का झोपड़ा, ध्यान रखिएगा, अढ़ाई दिन का झोपड़ा बड़ा ही इंटरेस्टिंग कहानी है इसका।
नाम से ही लग रहा है अढ़ाई दिन का झोपड़ा। ये वर्तमान में राजस्थान के अजमेर में है। अब आप बिल्कुल समझ गए होंगे। तराइन के द्वितीय विश्व युद्ध में देखिए क्या हुआ था, तो पृथ्वीराज चौहान को गोरी ने पराजित कर दिया था और जैसे उस क्षेत्र को, ठीक है, पराजित किया, ऐसा माना गया कि मोहम्मद गोरी के आदेश पर उसी क्षेत्र में ग्यारह सौ चौरानवे में जल्दबाजी में आनन फानन में, सोचिए ढाई दिन में एक मस्जिद का निर्माण कराया गया, सिर्फ अढ़ाई दिन में। ध्यान रखिएगा अढ़ाई दिन में। पूछ देगा अढ़ाई दिन क्या है, मैंने अढ़ाई दिन का झोपड़ा क्या है, तो आपको बताना है मस्जिद है। ध्यान रखिएगा क्या है, मस्जिद है। पहले देखिए संस्कृत विद्यालय था, ध्यान रखिएगा चौहान शासक विग्रह राज चतुर्थ के द्वारा पहले एक संस्कृत विश्वविद्यालय को यहाँ पे बनाया गया था। इसी विश्वविद्यालय को तोड़ दिया गया, क्योंकि गोरी भी वहीं था, जैसे बख्तियार खिलजी था, गोरी भी नैरो माइंड और फिर ऐबक भी नैरो माइंड, ये लोग क्या कर रहा है। तो यहाँ पे जो भी मौजूद, ठीक है, जो आप कह सकते हैं कि हिंदू धर्म की जो भी कला स्थापत्य शैली है, बौद्ध जैन धर्मों की कला स्थापत्य शैली, उसको तोड़ रहा है, ब्रेक कर रहा है और अपनी चीज़ों को थोप रहा है, यहाँ के लोगों का धर्मांतरण करवा रहा है। और यही यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल रहा है कि संस्कृत विश्वविद्यालय को सोचिए एक हेरिटेज के रूप में, एक धरोहर के रूप में मौजूद था, लेकिन इसको तोड़ दिया गया। आनन फानन में इसको बनवाया गया था विग्रह राज चतुर्थ के द्वारा, ठीक है। इसी के द्वारा माना गया कि संस्कृत नाटक हरिकेली लिखा गया है और इस, ठीक है, विद्यालय में इसका अभी भी, ठीक है, अंकित है, जो भी उसके पत्थर वगैरह थे उन पत्थरों वगैरह में देख रहे हैं ना, इसमें इसका आपको इसका नाटक हरिकेली का कुछ अंक, मतलब कुछ अंश आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो देख पा रहे हैं अढ़ाई दिन का झोपड़ा एक इतना अच्छा संस्कृत विश्वविद्यालय को तोड़ के ही इसको बनाया गया, अढ़ाई दिन का झोपड़ा। ये बिल्कुल कॉन्सेप्ट है, यही चीज़ मैं बार बार बोल रहा हूँ कि थोड़ा समय लगता है इसमें, कहानी समझ जाएंगे तो आपको अढ़ाई दिन का झोपड़ा याद करने की ज़रूरत नहीं। जैसे अढ़ाई दिन का झोपड़ा याद करेंगे, तराइन का विश्व द्वितीय, ठीक है, जो युद्ध है दिखेगा, पृथ्वीराज चौहान दिखाएगा, गोरी दिखेगा, ऐबक दिखेगा, लगेगा ढाई दिन में बन गया है। ऐसे आप याद करेंगे ढाई दिन का झोपड़ा, फील ही नहीं आएगा आपको। तो समझिए इस चीज़ को। अब देखिए उसके बाद से प्रथम मस्जिद का जो भारत में निर्माण हुआ है, जिसका नाम है कुव्वत उल इस्लाम हुआ है। क्या हुआ है? कुव्वत उल इस्लाम। देखिए यहाँ पे राय पिथौरा किले पे, चूँकि ध्यान रखिएगा, ठीक है, जो पृथ्वीराज चौहान का जो पूरा पूरा इलाका है, उस इलाका में राय पिथौरा किला बहुत ही फेमस था। अब पृथ्वीराज चौहान को तो हरा ही दिया गया। जब हरा दिया गया तो भाई सबसे पहले तो खुन्नस वही निकालना था राय पिथौरा किले पे। और वहीं पे माना जाता है कि उस किले में बहुत अधिक देखिए जैन और ठीक है बुद्ध और आ, क्या बोलते हैं कि हिंदुओं का बहुत अधिक वहाँ पे ठीक है मंदिर भी हुआ करता था।
तो जैन और वैष्णव मंदिरों को देखिए यहाँ पे तोड़ दिया गया, ध्यान रखिएगा, जैन और वैष्णव मंदिरों को तोड़ दिया गया। और कुतुब मीनार के पास बिल्कुल यही है, राय पिथौरा का जो जगह है ना, अभी ध्यान रखिएगा, वहीं कुतुब मीनार का ही जगह है जहाँ पे कुव्वतुल इस्लाम भी बनाया गया है, बिल्कुल वहीं एकदम सटे सटे हैं, ठीक है। कुतुब मीनार के पास इसका निर्माण बारह सौ छः में शुरू हुआ और चार वर्ष का इसमें समय लगा, ध्यान रखिएगा। आगे चल के इल्तुतमिश और फिरोज शाह तुगलक के द्वारा इसके कुछ और हिस्सों को जोड़ा गया। हिंदू और इस्लामी कला का एक अनूठा संगम है। ये देख रहे हैं मेहरौली का स्तंभ है, ठीक है। आप लोग अगर आए होंगे कुतुब मीनार जरूर आप लोगों ने, ठीक है, देखा ही होगा, देख पा रहे हैं। ये है मेहरौली का स्तंभ और इसी मेहरौली का स्तंभ के पीछे जो जो टूटी हुई जो संरचना है, क्योंकि ये जो भाग है ना, ये देख रहे हैं बिल्कुल ये मेहराव है बना हुआ इस तरीके से, ठीक है। थोड़ा नुकीला भी लग रहा है, गोथिक शैली टाइप का भी लग रहा है। और इसकी जो संरचना थी, जो ऊपर जो छत था, ठीक है, वो जो छत की जो शैली थी बिल्कुल ही आ, हिंदू कला के रूप में, हिंदू पहले जो मंदिर होता था ना, बिल्कुल एक रेक्टेंगल टाइप का, ठीक है, तो उस टाइप का संरचना था ऊपर, इसीलिए इसको बोला गया कि बिल्कुल हिंदू और इस्लामिक कला का एक अनूठा संगम था। लेकिन देखिए यहाँ पे राय पिथौरा किले पे तोड़ दिया गया, वहाँ पे भी, ठीक है, जैन और वैष्णव मंदिरों को तोड़ के बनाया गया। अब इसी राय पिथौरा किले पे एक और, ठीक है, वर्तमान में आप कह सकते हैं, ठीक है, कि एक यूनेस्को की धरोहर, भारत की धरोहर, ठीक है, कुतुब मीनार का यहाँ पे निर्माण हुआ है। कुतुब मीनार का निर्माण यहीं पे क्यों कर, कराया गया, तो आपको एक चीज़ समझना पड़ेगा। जैसे मैंने शुरू में बताया हुआ था कि एक सूफी संत थे, ध्यान रखिएगा, एक सूफी संत थे ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, मोइनुद्दीन चिश्ती के प्रिय शिष्यों में से एक माने जाते हैं बख्तियार काकी। तो देखिए ये लोग, ठीक है, जो भी उस समय का देखेंगे तो जो सूफी संत वगैरह, जो चिश्ती सिलसिला जो चल पड़ा था, वो लोग चाहता था कि भीड़ भाड़ से अलग एक शांत इलाका हो, वहीं पे रहें अपना हम लोग, ठीक है, सूफियाना अंदाज में गाना वाना गाते रहे। तो ये लोग जगह जगह खानकाह की स्थापना करवाता था। ये वही इलाका है राय पिथौरा वाले किले पे, ठीक है, वही इलाका है, चूँकि वहाँ पे मस्जिद भी यहाँ पे कुव्वतुल इस्लाम बन गया था और जो भी ये लोग सूफी संत वगैरह होते थे, ध्यान रखिएगा, ये लोग मस्जिदों के आसपास ही लोग अपना खानकाह वगैरह भी बनाते थे ताकि लोगों का अधिक भीड़ लग सके। अब वहीं पे जब ये सब लग लगा होने, ध्यान रखिएगा, ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी वहीं पे अपना, समझ रहे हैं ना, खानकाह की जब स्थापना कर दिए, मतलब कर दिया, तो इसी से प्रेरित होके अब लगा कुतुबुद्दीन ऐबक को कि भाई क्यों ना उनके याद में हम यहीं पे क्या करते हैं कि एक बड़ा कुतुब मीनार बनवा देते हैं। तो कुतुब मीनार शुरुआत में जब बनाया गया था, ध्यान रखिएगा, ऐसा माना गया कि अजान के लिए बनाया गया था। अजान मैंने समझ रहे हैं ना कि मुस्लिमों को इकट्ठा मतलब किया जाता है, नमाज पढ़ने के लिए बुलाया जाता है। जैसे आज वर्तमान में अजान के लिए देखते हैं रेडियो वगैरह लगा रहता है, लाउड स्पीकर वगैरह लगा रहता है। तो कुतुब मीनार का इसीलिए निर्माण ही करवाया गया था, शुरुआत में पर्पस यही था कि पूरी तरीके से, ठीक है, लोगों को इकट्ठा करके कोई चढ़ के बुलाएगा तो उसके आवाज़ दूर दूर तक फैलेगी और लोग आएंगे, इकट्ठा होंगे और फिर उसी, ठीक है, जो कुबतुल जो, ठीक है, मस्जिद है उसमें आके फिर सब लोग लोग वगैरह वहाँ पे नमाज पढ़ना शुरू कर देंगे। तो ध्यान रखिएगा, इसको समर्पित है बख्तियार काकी की। देख पा रहे हैं निर्माण जो हुआ था ऐबक ने शुरू किया हुआ था। ऐबक ने पहली मंजिल माना गया है कि बनाया है, उसके बाद वो निकल गया, मर गया, महज चार साल ही जिंदा रहा और आगे चल के इसको इल्तुतमिश ने पूरा किया। लेकिन अभी इतना ही नहीं है, पिक्चर अभी और बाकी है। लाल पीले बलुआ पत्थर से इसको बनाया गया है, संगमरमर का ज़बरदस्त प्रयोग किया गया है, लाल कोट पे पूरी तरीके से इसको खड़ा किया गया है। आरंभ में अजान के लिए किया गया था और पहली मंजिल को देखिए ऐबक ने बनवाया और अन्य जो तीन मंजिल है, यहाँ पे थोड़ा ध्यान से आपको देखना पड़ेगा, बहुत ही कन्फ्यूजन क्रिएट करता है। पहला जो मंजिल है ये कुतुबुद्दीन ऐबक ने बनवाया। अब यहाँ पे देख पा रहे हैं पहला मंजिल, अब बाकी जो अन्य तीन मंजिल है, अन्य तीन मंजिल मतलब ये हो गया दो और ठीक है सॉरी ये हो गया एक, ध्यान रखिएगा तीन है ना यहाँ पे, ये हो गया दो और ये हो गया तीन। इन तीन मंजिल को यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक ध्यान रखिएगा किसने बनवाया था, इल्तुतमिश ने बनवाया था। लेकिन आपको लग रहा होगा कि भाई मैंने गलती किया, गलती मैंने नहीं किया, बिल्कुल सही किया हुआ है, क्योंकि इसको आगे चल के तोड़ के एक मंजिल को क्या किया गया तो दो मंजिल में इसको बांट दिया गया। देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, तेरह सौ उनहत्तर में बिजली गिर गया इसी पे, ठीक है, बिजली गिर गया और फिरोज शाह तुगलक के द्वारा जब रिपेयरिंग करवाया गया तो भाई उसको लगा कि भाई एक जो मंजिल है ऊपर बहुत ऊंचा हो जा रहा है, एक बेस देने के लिए, ठीक है, इसको मैंने ब्रेक करना होगा और चौथा मंजिल को तोड़कर, ठीक है, उसके जगह इसने दो मंजिल कर दिया। देख पा रहे हैं ना, दो मंजिल कर दिया। चौथा माने एक, यहाँ पे दो, तीन और यह है चौथा। इसी चौथा मंजिल को तोड़ के दो मंजिल में बना दिया, इसीलिए अभी वर्तमान में पाँच मंजिल हो गया है, ध्यान रखिएगा। तो प्रश्न पूछता है कि चौथी मंजिल को तोड़ के, ठीक है, किसने उसका पुनः निर्माण करवाया, उसका नाम हो जाएगा फिरोज शाह तुगलक। कितने शासकों ने देखिए इसमें पार्टिसिपेट किया, तो ऐबक, इल्तुतमिश और हो जाएगा फिरोज शाह तुगलक। कोई दिक्कत नहीं नहीं होना चाहिए, बिल्कुल ध्यान से सुनते चलिए। अब देखिए कुछ और भी बातें हैं। 1505 में देखिए भूकंप के कारण इतना लंबा चौड़ा है तो भूकंप के कारण इसको नुकसान पहुंचा और फिर सिकंदर लोग लोदी ने इसका रिपेयर करवाया, ठीक ठाक करवा दिया। अब चार शासक हो गए, कुतुबुद्दीन ऐबक, इल्तुतमिश, फिरोज शाह तुगलक और एक और हो जाएगा सिकंदर लोदी। अब यहाँ से प्रश्न पूछता है कि किसने कुतुबुद्दीन सॉरी कुतुब मीनार निर्माण में भाग लिया था, किसने नहीं लिया था, ध्यान रखिएगा। 1803 में, ठीक है, जब अंग्रेज सब आएगा यहाँ पे तो उसमें देखेंगे रॉबर्ट स्मिथ के द्वारा इससे भी नहीं रहा गया, कुछ रिपेयर करवाया और ऊपर कुपोला जोड़ दिया। कुपोला देख रहे हैं ना ऊपर है ये जो भाग है ऊपर, ठीक है, इस टाइप का जो भाग है रखा जाता है कुपोला, ठीक है, तो ये कुपोला जोड़ दिया। बहुत अधिक प्रश्न बनता है यहाँ से, बहुत कॉन्सेंट्रेट करके देखिएगा, ठीक है। उन्नीस सौ तिरानवे में आगे चल के यूनेस्को ने, ठीक है, अपने साइट में इसको रख लिया है, ध्यान रखिएगा, विश्व धरोहर के रूप में अभी ये कुतुब मीनार मौजूद है। अब नेक्स्ट आइए हम लोग बात करते हैं यहाँ पे ऐबक ने दिल्ली में, ठीक है, किला राय पिथौरा के निकट शहर भी बसाया। चूँकि अब वहाँ पे कुबतुल इस्लाम बस गया, सोचिए मैंने कुबतुल जो मस्जिद था वो बन गया, कुतुब मीनार बन गया, तो लोग तो देखने आएंगे ही, तो वहीं पे देखिए निकट वहीं पे क्या किया तो एक शहर बसवा दिया, ठीक है। ऐबक केवल चार वर्षों तक ही शासन कर पाया। बारह सौ दस में वहीं लाहौर में चौगान खेलते समय घोड़े से गिरकर बेचारे की मृत्यु हो गई। अब देखिए पूरा पूरा एक कॉन्क्रीट जो कंटेंट है, कॉन्सेप्ट प्लस फैक्ट, अगर आप यहाँ तक टिके होंगे तो समझ रहे होंगे कि क्लास की क्या यहाँ पे वैल्यू हो रही है। अंतिम शासक होगा, ध्यान रखिएगा, आराम शाह आएगा। अंतिम शासक यही है आराम शाह। ऐबक का कोई पुत्र नहीं था, पुनः उत्तराधिकार की समस्या हो गई। जैसे जब गोरी मर गया तो उसका कोई पुत्र नहीं था, सारे दासों ने जो भी क्षेत्र था बांट लिया। तो पुनः जब उत्तराधिकार की जब समस्या हो गई तो उपद्रव रोकने के लिए होता है ना, जब कोई शासक नहीं रहेगा केंद्र में तो लोग आपस में, ठीक है, कई तरह की बातें करने लगते हैं, हिंसाएं शुरू हो जाएगी, हमने लॉ एंड ऑर्डर की समस्या आ जाती है, शासक से सब कोई डरता है, ध्यान रखिएगा। उपद्रव रोकने के लिए जो भी तुर्की अमीर वगैरह होते थे, जो शासन प्रशासन को संभालने के लिए, कंट्रोल करने के लिए, ठीक है, काफ़ी ये लोग, ठीक है, मददगार होते थे। तो तुर्की अमीरों ने आराम शाह को गद्दी पर बैठाया। अब यही आराम शाह के संबंध को लेकर मैंने शुरू में बात किया था कि कौन है, इसका पता पता नहीं है कि कुतुबुद्दीन ऐबक का पुत्र है, पुत्र तो नहीं है, उसका भाई है। इतिहासकारों के द्वारा जितनी मुँह उतनी बात यहाँ पे बोला जाता है। देख पा रहे हैं काफ़ी एक अच्छा और अयोग्य शासक था। अब लगा अमीरों को भाई इससे काम चलने वाला नहीं है, हमें कुतुबुद्दीन ऐबक के ही किसी न किसी के वंश को बुलाना पड़ेगा। फिर उस अब ठीक है, इसका शासन काल ध्यान रखिएगा मात्र आठ महीने का था। और उस समय इल्तुतमिश को इन अमीरों के द्वारा निमंत्रण भेजा गया कि भाई आओ, ठीक है। और उस समय कहाँ का था, बदायूं का, ध्यान रखिएगा इल्तुतमिश गवर्नर था, मैंने शुरू में ही बताया हुआ है। अब इल्तुतमिश जैसे ही इन्वाइटेशन पाएगा, ठीक है, दिल्ली आने का निमंत्रण पाएगा, आएगा और इस आराम शाह को माना जाता है कि वो हत्या कर देगा, मार देगा, मरवा देगा और फिर वो दिल्ली की गद्दी पर बैठ जाएगा। अब वहाँ पे इल्तुतमिश का एक नया वंश शुरू हो जाएगा जिसको सम्मी वंश बोला जाता है। इल्तुतमिश सम्मी वंश से बिलोंग करता था, ध्यान रखिएगा। तो सम्मी वंश शुरू हो जाएगा जिसकी स्थापना इल्तुतमिश के द्वारा अर्थात कुतुबुद्दीन ऐबक के दामाद के द्वारा किया जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, इतना उम्मीद है कि कॉन्सेप्ट आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। नए लोग हैं तो ठीक है, सॉरी, Thanks for watching. ठीक है, वीडियो को लाइक शेयर करते रहें, काफ़ी क्वालिटी कंटेंट है मेरे ख्याल से, ठीक है। और बहुत स्टूडेंट का मैसेज भी आ रहा है कि सर आप किस बुक को फॉलो कर रहे हैं। देखिए एज ए टीचर किसी एक बुक को फॉलो करके आप लोगों को पढ़ाया नहीं जा सकता है, कोई कंटेंट डिलीवर नहीं किया जा सकता है, ठीक है। हमें पढ़ाने के लिए एक नहीं बल्कि ठीक है तीन चार पाँच, मतलब पूरी की पूरी हमारे पास, ठीक है, बुक का लाइब्रेरी ही होता है। तो इसीलिए आप लोग उसके टेंशन के लिए नहीं रहे, बस यही कोशिश करें कि जो आपको दिया जा रहा है बिल्कुल एक ऑथेंटिक कंटेंट दिया रहा है और उस कंटेंट को आप पचाने की कोशिश करें। थोड़ा समय लगेगा लेकिन यकीन मानिए वो आपको हमेशा ही काम देगा छोटे या बड़े एग्जामों में। तो thanks thanks for watching. जय हिंद।